हलो साथियों गुड इबनिंग बहुत बहुत गुड इबनिंग और बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आपके चहेते मन पसंद एक नए बैच में और उम्मीद है कि आप लोगों को वो सब मिलेगा जो आप लोगों ने सोचा था इस बैच से आपको मिले हैं ना कहते हैं सब कुछ बहतरीं चलता है फिल हाल जाने दीजिए जो करना है वो तो करना ही है क्योंकि यह लाइने तो आपने सुना होगा यू कैन नाट कंट्रोल एब्री सिच्विएशन और इट आउटकम्स बट्ट यू कंट्रोल हाव यू डिल भीठीट हिंदी में समझे कि आप संसा करें इन्वर्टर लगाएं बैटरी लगाएं सोलर लाइट लगाएं कुछ करें तो हमारे पास जो था मैंने किया चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत से साथ ही हमारे साथ जुड़े हैं इनको कंफ्यूजन होती कि लाइब है कि रिकॉर्डेड है हमारा सजीम गरियाने मन करत रहा है क्योंकि लाइव रहो फिर को कि रिकॉर्डेड है तो फिर रिकार्ड तो बटन दबाने से नहीं होता आना पड़ता है तो मैं कुछ नाम बोल देता हूं जैसे कि आप अरना मिस्रा जी कमेंट आप कहा रहा है बाल गोबिंद पाल बंदना देवी देखो भाई जब तक बच्चे जूडएंगे मैं एक वाल एक मिनट नाम बोलूंगो बस फिर मैं टॉपिक पर बढ़ जाओंगा सिर्फ एक मिनट नाम बोलूंगा बस ठीक है लालित पाल परवीन भी दीपक सलमान जी अंजली बर्मा सिरो मनी जी बहुत-बहुत थैंक्यू यह अपना जो है वट्सब के स्टेटस में डेली क्लास का लिंक लगाती है है और को बहुत से बच्चे ऐसे मैं देखता हूं इस्टेटस कभी कभी रात भी रात ऐसा दिल तूटने वाला स्टेटस लगाएंगे एक दम उधरे रो रहा है कोनो तो ऐसे चपक के मतलब पता नहीं क्या क्या कर है मतलब ऐसा ऐसा लगता या तो रोने माला या तो फिर वह वाला समझ रहे हो यही लोगों की आज का लीवाओं की जो है इस्टेटस है वट्सप इस्टेटस का यूज जानते हो क्या होता है आप क्या कर रहे हो लाइप में क्या हासिल कर रहे हो वट्सप इस्टेटस नाम उस आपने अगले बीते हुए या आने वाले साथ दिन में क्या हासिल किया क्या से क्या बन गयी आप हो तो वही जो पहले थे फिर इस टेटास में लगाते हो पिर लगाओ इसलिए मैं लगाता हूं जल्दी से हना हाँ सबके कमेंट आ रहे सीवानी दूबेजे गुडिबनिंग दनिस सिदीकी समीख चायादो सभी को गुडिबनिंग चलिए में टापिक पर चलते हैं तो सभी आ चुके हैं चलो बहुत-बहुत बेलकम आप सभी को देखे क्या-क्या पढ़ना है सबसे पहले आज हम वह डिस कैसे होगा मेरे भाईया मेरे बाबू देखो इसके पहले हर दिन पूरा कंप्लीट फ्री कलास के लिए हमें टेली गराम पर जरूर जोइन कर लेना क्योंकि अगर यह नहीं करे हो तो फिर बहुत-बड़ी भूल है ठीक है बाबू ठीक है भाईया तो टेली गराम पर हमें ज चलिए देखते हैं क्या-क्या पढ़ेंगे एक बात याद रखिए आप कोई भी कंपटीशन का एक्जाम देने वाले हैं यह क्लास सब के लिए होगी अब इसमें देखो क्या-क्या पढ़ना है उमीद है कि क्लियर दिख रहा है दिख रहा ना भाया तो समर्पड़ बैच में क्या-क्या चैप्टर होंगे उसमें क्या-क्या पढ़ेंगे उसका एक जलक मैं आपको दिखा रहा हूं सभी को मस दिख रहा है निसु जी कमेंट आ रहा है चलो अब सबका कमेंट तो नहीं पढ़ सकता हूं देखो पहले क्या पढ़ेंगे बाबू पहले चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे अंक क्या होता है डिजिट क्या होता है बिलकुल जीरो से शुरू करना है न फिर फिर संख्या पद्धती में घुशेंगे फिर स्टार्ट करेंगे कहां से प्रकृतिक संख्या जानते हो क्या होती है पुर्ड संख्या क्या होती है पुड़ांक, सम, विसम, भाज या भाज ये सब पढ़ेंगे एक दमजीरों से ठीक है? समझ रहे हो? देखो जैसे छोटा समय थोड़ा फ़र डेमो बता देता हूं फिर आगे बढ़ूंगा आज मैं आपको सिलेबस दिखाऊंगा, लास्ट में कोई टापिक पढ़ाऊंगा, ठीक है? आज पहले बताऊंगा कि क्या-क्या पढ़ना इस सिलेबस में, क्या-क्या पढ़ाएंगे इस बैच में, ठीक है? तो बाबु जैसे अंक की बात करें, इनको इंग्लिस में डीजिट बोलते हैं, पनिय नहीं चलती है ओ देर में चलती है, यह हांग् कर रही है इसको मैं दिखाओंगा इनको मास्टर को जो हमारे पैनल वाले इंजिनियर हैं डिजिट, सही लिखा हूँ ना इस्पेलिंग डिजिट टोटल नाइन ही होते हैं है ना, नाइन होते हैं ना कितने हैं कि टेन होते हैं बताओ कितने होते हैं वन से लेकिन नाइन तक तो होते हैं लेकिन सुनना काकी को भी उसमें सामिल कर लेते हैं तो दस हो जाते हैं और इनी से पूरी मयत चलती है पूरे संसार की mathematics चाहे वो million billion में बोलें या लाग करोण में बोलें होता जीरो से 10 तक ही सभी अंक यूज होते हैं इसलिए इनको दसमलो संख्या पद्धती भी कहा जाता है इसमें दस अंक होता है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यही कुल दस अंक होते हैं ठीक है सभी को clear आरा फोन में हाँ बढ़िया दिख रहा है तो यह सिस्टम में आपको आगे बढ़ाऊंगा थोड़ा थोड़ा बता देता हूं क्योंकि मुझे सिलेबस दिखाना है है नंबर सिस्टम में प्रकृतिक संख्या बहुत ही महत्पुल और इस्टार्टिंग का point होता है यह क्या है प्रकृतिक संख्या है कि ऐसी संख्या है जिन को गिन सकते हैं बहुत्री गरूप से महसूस कर सकते हैं उन से लेकर करके अनन तक मतलब एक से स्टार्ट होगी और अनंत तक की सभी संख्याइं क्या होंगी वो प्रकृतिक संख्याइं या नेचुरल नंबर कहलाती है नेचुरल नंबर जिनको किसी ने ना बनाया हो ना खोजा हो आप कहो कि क्या संख्याओं को भी कोई खोजा है ढूंड़ा है हाँ सुनने की खोज हुई है सुनने प्राकृतिक संख्या नहीं है ठीक है जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है तो इसी तरह से अगर थोटी सी बात करें पूर्ण संख्या क्या होती है अभी मैं पढ़ा नहीं ट्रेलर दिखा रहा हूं पढ़ाऊ गौल के पिला दूंगा सिखाता हूं पढ़ाता नहीं हूं है पूर्ड्संख्या क्या होती जानते हो के परकृतिक संख्या के परिवार में 0 सामिल कर देते हैं बस इन में आगे बात करते हैं अब आगे चलो भाई कहां तक देख रहे थे आप यहां से देखो दिख रहा है क्लियर है क्लियर है ना बाबू भीया जल्दी जल्दी मैं आगे बढ़ता हूं कोई दिक्कत नहीं है क्या पढ़ना है इसमें थोड़ा थोड़ा मैं डेमो दिखाता जाओंगा जिससे आपका थोड़ा इंट्रेस्ट बने है ना नहीं तक हो गया इसे जुट रहे पहल गया कुछ नी मज़ा आया देखो पढ़ना क अब भाज्य नहीं अब भाज्य होती है ठीक है प्राइम नंबर होती है इसको मैं आपको बेवारीक इक्जांपल से बताऊंगा जो गर्ल्फ्रेंड वाले हैं वो ज्यादा अच्छा समझेंगे बाकी लोग थोड़ा कम समझेंगे लेकिन समझेंगे देखो भाज्य बाज् है ठीक है भाज्या देखो एक्जांपल थोड़ा सा समझ लीजिए जैसे मैंने एक नंबर लिया तो इनके फैक्टर हो सकते हैं वन टू थ्री ठीक है फोर सही लिखा हूँ क्या मैं एक दो तीन चार ठीक है पांच नहीं हो सकता है छे और उसके बाद अब डारेक्ट हो जाएगा बारा बाकी कोई नहीं तो यानि इसके फैक्टर कितने हैं आप यहां से अगर गिन लो तो कुल मिला करके छे हैं छे फैक्टर है ना मतलब गुडन खंड है यानि यह बारा जो है दो से भाग करने पर भी पूर्टा कर जाएगी जीरो आएगा तीन से भी चार से भी पांच वो सरी छे से भी बारा से सबसे ठीक है यह क्या है भाज संख्या है यह भाज संख्या है समझ रहा हो और अब आज ये क्या होता है जैसे मालो 13 इनका थोड़ा अलग कलर में ले लो थोड़ा ये हाइंग कर रहा है यार आज बहुत दुख की बात है मैं क्या करूं इनको लेकिन जैसे 13 मेरी बाते सबको क्लियर हो रही ना बाब उद्दम मस्त देखो 13 क्या है यह क्या है अब आज संख्या क्यों क्योंकि इनके गुड़नखंड सिर्फ एक हैं अरे एक तो यह खुद हैं जैसे कहते हैं हमारे घर में चप पर उठाना है चप पर उठाना जानते हो नहीं गा सब्सक्राइब से क्यों पता है क्योंकि 8-10 लोग हम खुदे रहते थे गाव नहीं पूरा जिला है हम समझ रहे हो तो खुदे रहते थे दुचार लोग और आ जाते तो वैसे क्या है यह एक तो खुद ही रहते हैं इस टीम में जैसे यह 13 ना तो 13 इनका गुड़नखंड में जोई खुद रहते हैं अरे यह भी है यह भी है अपनेमें यह सब रहते हैं मतलब कोई भी संख्या स्वायम का भी क्या उती है शाहर चिरण यसंधता शेप करता रहता है यहाद संख्या गुडंखन्ड वो संख्या हो और एक संख्या होती है यानि यह इमानदार वाली गर्लफ्रेंड है समझ रहो जिसके सिर्फ एक तो यह है एक इसका वो है बस क्या समझ आप ने समझ लिया एक तो यह खुद है और एक इसका साथ ही यह बस और इसमें क्या है इसमें यह खुद तो है यह है लेकिन एक के धेर लोग हैं समझ ग लेकिन इसके और भी पता नहीं कितने हैं 5-6-7-8 ठीक है आगे बढ़ें तो भाद या भाद सभी समझ गए अच्छा मुझे एक बात बताओ अभी मैं पढ़ा नहीं रहा हूं अभी मैं सिर्फ डेमो दिखा रहा हूं जब पढ़ाओं कब इस्तार से अगली कलास में तो और ब 201 इनमें तीनों में कौन सी संख्या अभाज है बताओ सिवानी पांडे एपी पासवान दनिस बिरेंज सिंग मजा आ रही होमिनेटी डिवोटी भाई मैं स्पेलिंग थोड़ा कम पढ़ पाता हूं कौन है आगे चलिए नेक्स्ट आजब ये चैप्टर नंबर सिकेंड में क ये चल उदर ना चैप्टर नंबर सिकेंड में क्या पढ़ेंगे LCM HCF LCM HCF का बहुत पुराना नाता है आप लोगों का है ना अब ये घुसुक जाए यार ये घुसुक नहीं रहा है थला है हैंग बहुत तगड़ा कर रहा है ये पैनल मतलब इतना पैसा लगाने बाद यह हाल है इनको भेजूंगा वीडियो में कुछ भी थोड़ा सा अगर आप इस पर काम कर लिए नहीं हैं करने लगता है अरे ये फोटो है दादा फोटो इसको घिसकना चाहिए इदर सेलेक्ट किया हूं लेकिन ये जाई नहीं रहा है चलो ठीक है ल्सी है में क्या पढ़ेंगे ठीक है ठीक है भाई बहुत अच्छा बेरी गुड LCM HCF होता क्या है क्या कोई जानता है देखो अगर competition का कोई परिच्छा देना है तो LCM HCF जरूर पढ़ना है इसको जरूर पढ़ना है देखे इसमें बहुत सिंपल है least common multiple ये LCM जो है वो multiple है और जो HCF है वो factor है दोनों में बहुत बड़ा अंतर है समझ रहे हो अगर ये बेटा है तो ये बाफ है बस इतना जान लो ये दोनों सेम नहीं होते है थोड़ी थोड़ी चीजें सेम होती है जैसे बाफ बेटे में थोड़ी बहुत सकल मिलती है न एक दूसरे से मिलती है न लेकिन ये थोड़ी की बाफ की जगा पर बेटा होई जाए कहीं अब हम ही हम है तुम्हारा कोई काम नहीं चलो अब इसको समझाता हूँ आपको बिस्तार से मैं let's कि तो हूँ जोड़ा सा एक्जांपल बता की तब आगे बढ़ूंका नहीं ता आप कोई इससे जूराट अकेल गये कोई फैदा नहीं हूँ उगा का मतलब हुआ का मतलब हुआ देखो चलो देखो देखो ठो ना देखो न तुम काहे को नहीं देख रहा है देखो ना ए तुम इससे चलना मोटा मोटा लिखूंगा मोटका मज़ा आती ना मोटके चाहते हो मुझे पता है चलो देखो LCM HCF क्या है बहुत सिंपल में समझ लीजिए जैसे मैं एक छोटा सा एक्जामपल लेता हूं बहुत छोटा इससे छोटा कुछ हो नहीं सकता है वह है दो और चार ठीक है दो और चार मैंने क्या लिया एक एक्जामपल यह थोड़ा हैं कर रहा है जो देर में लिख रहा है नहीं तो अगर हम लीस्ट कामन मल्टीपल यानि वो मल्टीपल जिसमें इन दोनों से भाग करने पर जीरो से फ़लाए वो ल्सीए म होता है और एक्जिए अप क्या होता है वह फैक्टर वो गुड़न खंड जिससे देखो इसमें क्या जिसमें ल्सीए मों होता है जिसमें इनसे दोनों से भाग करने पर 0 से फलाए दोनों से याद रखना एक से नहीं दोनों से और हसी अब क्या है वो फैक्टर जिस से देखो इसमें जिसमें नहीं है जिस से भाग करने पर ये दोनों से मतलब 0 हो जाएं बस यही छोटा फांतर है और हम आपको कंसेप्ट सिखाते हैं इफले इसको बता रहे हैं ठीक है देखो इसमें बहुत ही बताऊं आगे बढ़ूं चलो देखो एक ऐसी संख्या एक ऐसा मुल्टीपल जिसमें भाग करने पर इन दोनों संख्या से बारी बारी भाग करने तो जीरो सेस्फल आ जयाद रहें धोनों से करना है जैसे घर में कोई निरड़ाय होता है तो जब तक मिया भी भी दोनों सामिलना हो नहीं सकता है अगर पती की सामती है पतनी की नहीं है तो कता ही नहीं हो सकता है वरना रहोगे कहां आओगे तो घरी में लोड़े चलो देखो जैसे देखो सबसे पहला नंबर होगा आठ क्यूं से भाग करो के चार में तब भी 0 आयगा हो जाएगा आठ भी हो सकता है कि और दस नहीं हो सकता क्योंकि 24 निकटेगा 12 भी हो सकता है है फिर कि अ कि आप कहोगे जब यह सब भी मल्टिपल है तो फिर 4 को ही आंसर क्यों लिखा जाएगा LCM में देखो उसका नाम है लीस्ट कामन मल्टीपल छोटे फे छोटा गुड़नखंड सरी गुड़नखंड नहीं छोटे फे छोटा गुड़ज देखो यार गुड़ज और गुड़नखंड में बहुत बड़ा अंतर है देखो यहां पर समझे लो भी बताऊंगा गुड़ज मतलब होता बाबु मल्टीपल और गुड़नखंड मतलब होता है गुड़नखंड मतलब होता है क्या फैक्टर क्यों भाईया अभी बताऊंगा अभी सब बताऊंगा सबर करो सब बताऊंगा यह मल्टीपल है यह क्या है फैक्टर है ठीक है जैसे अगर मोटा मो को बताऊं कि सुनो तो संख्या 2 और 4 दो और 4 यह संख्या 8 क्या हो सकते हैं हेक्टर हो सकते हैं क्या हो सकते हैं है लेकिन आठ क्या है आठ दो और 4 का गुड़ज है समझ में यानि 2 और 4 क्या है फैक्टर है आठ के लेकिन आठ क्या है इन दोनों का गुड़ज है जैसे तुम हमारे मामा हो था हम तुम्हारे भांजे हैं समझ गए ना आगे बढ़ें राजिया समझ में आ रहा है थिरो मनी सर्मा बिरेन सिंग रम जुन सबको आ रहा है न चलो तो हम आपको आज सिलेबस भी दिखाएंगे थोड़ा थोड़ा ट्रेलर भी दिखाएंगे लेकिन मूबी अफली वाली तो अगली क्लास से होगी चलो तो मज़ा आ रही है नहीं आ रही तब भी देखना तो पड़ेगा ही जाओगे कहां है ना चलो नहीं ऐसी बात नहीं यार प्यार से दिखाएंगे जबर जस्ती नहीं है तो यह definition concept और example यह सब मज़ा आएगा क्लास में regular आएंगे तब अगला चच्चा लोग का देख लो सकल इनकी एक बार एक बात है अगर पीछे background जो है न वाइट हो न तो मेरी सकल अच्छी नहीं आती गंदी आती मैं अपनी सकल थोड़ी अच्छी करके दिखाऊं मैं इतना भी गंदहिला नहीं हूँ जितना तुम लोग को दिखरा है लो अब द चलो देखो अब देखो क्या है दसंबलो फ्रेक्शन में क्या क्या पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे दसंबलो को भिन में बदलना भिन को दसंबलो में बदलना और भिन का पूरा कंसेप्ट पढ़ेंगे उचित भिन अनुचित भिन और पहुत कुछ पढ़ेंगे लेकिन ये बाई कौन फोन कर रहा है इतना रात में एक मिनेट रुख जा रुख जा भाई रुख जा ये टेलीफोन ही रखा हुआ है हालो जी अभी आप फोन करिए 11 बजे के बाद अभी कलाफ चल दी कोई है नहीं यहाँ पे ठीक है डाइ जालो यह मेरा चोट वाला फोन देखा आप लोगों ने जानते हो पूराने जबाने वाला दी नहीं यह रंड लाइन वाला पूराने जबने डह नहीं चलव आओ आगे बढ़ें चलिए देखिए रात में कोई ने रहता रात में मैं ही कॉल रिसीप करता हूँ यह आपे तो इसमें क्या-क्या पढ़ना एक मिनिट लाइट बढ़ा दें लाइट बढ़िए जैसे अगर मैंने लिखा कि 0.032 इसको दसमलों के रूप में बदलना है तो कितने लोग कर लोगे यह बता मुझे दसमलों में कर लोगे इसको बताओ कर लोगे मैं बताता हूँ देको सिंपल सा तरीका है बाइट डेमो भी जबरजस्त होना चाहिए सबसे पहले यह संख्या लिख लेते हैं पेफे जो दी गई है बीना किफी जनजट के जैसे यह नंबर है न जो भी ऐसे लिख लेते हैं दसमलों छोड देते हैं ठीक है दसमलों छोड के लिख लेंगे 0, 3, 2 फिर क्या करेंगे? 60 तरीका बता रहा हूँ 60 तरीका फिर एक बढ़की फिलाइन खीजते हैं देखते हैं दसमलों के राइट साइड कितने डिजिट थे? गिन लो 1, 2, 3 तो भाईया हो चच्चा 1 लिख के 3, 0 बढ़ा दोगे बस यही आंसर हो गया आपका भिन के रूप में किसी भी संख्या के सामने जीरो का कोई मतलब नहीं होता है बिल्कुल उसी तरह से जैसे कोई इंसान अगर मर जाए तो उसकी बड़ी तारीब करो क्यार फलाने बहुत अच्छा आद्मी रहें है ना? बहुत नेक दिल का इंसान रहें लेकिन जीयता है तब ससूरा बाड़ा खड़ूस आदमी है बैं कुछ नहीं करता है समझ रहे हो? वही हाल है मतलब फिर कोई फायदा नहीं है सब करने का तो इसके आगे जीरो लगाओ या ना लगाओ इसका कोई मतलब नहीं है आप इसे ऐसे लिख सकते हो ये मतलब एक है तो जीरो लगाओ या ना लगाओ कोई मतलब नहीं ठीक है लेकिन हाँ पीछे अगर एक को जीरो है तो कताई बूल के नहीं हटा ना इस तरीके से ठीक है सब का कमेंट दिख रहा है चुप चाप पढ़ लो ने पटक दें उठाएक समझ लो बाक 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 करा है मतलब पढ़ाएं न हम चलो तो ये मैं आपको एक डेमो दिखाया छोटा फा बाकी मैं आपको इसे दिखाता रहूंगा जब कलास कल से चलेगी तो आगे बहुत अच्छे से बताऊंगा बिस्तार से बताऊंगा ये सब मैं फेंक दूँगा उधर पूरा बोर्ड खाली रहाएगा नाचेंगे गाएंगे सब कुछ करेंगे चलो अगला चैप्टर होगा बाबु क्या नाम है इसका सिंपलिफिकेशन तरली करण ये बहुत लोगों की समस्या है बचवा और बचिया का कहती है ना अच्छा आँख चमाक रही होगी ना चमाक रही होगी ना रुकों में सारा कलर चैंज कर देता हूँ आप क्या कहरो वाइड कलर साही है बलेक वाला बलेक वाले में मेरे लिए भी थोड़ा साही हो जाता है क्योंकि मैं थोड़ा अच्छा दिखता हूं चलो देखो इसमें आप लोगों का यह सवाल होता है कि सर्क काट नहीं पाते हैं भिन को सवालों को संख्याओं को काटने में समस्या है तो तुमको उसके लिए हथाउडा से नहीं काटना है छे नहीं आरी से देखो कैसे जैसे अब इनको हल करना है है ना यह मुसीबत होती दिनको कैसे काटेंगे है ना दो से काटते हैं कि चार से कटेगा कि आठ से कटेगा किस से कटेगा बोलो यह होता है ना आपकी मुसीबत होती ना बाबू यह पूजा यादो जी बिल्कुल कमेंट आ रहा है राजिया जी ठीक है आ रहा है अंकीता पागल आपको भी कमेंट आ रहा है को मल आपको भी कमेंट आ रहा है यह को लोग नाम रखें तो मैं पढ़ देता हूं लोग कहेंगे हमाईशा काई बोल रहे हैं सुनो पहले बताता हूं इनको पहले हटा दो भी यह बड़ा है यह बड़ा इतना बड़ा मै देखो सुनो अब ए भाईयाओ बाबु हो सुनो न जैसे चौफट लिखा न इसको लिखा 128 अब देखो इनको simplify करने का मैं तरीका बताऊंगा इनको एक तरीका तो यह है जो आप लोग करते हो रुको बताता हूँ क्या है तुम नीचे जा देखो पहला तरीका तो यह है कि इनको हम बार बार काटें थोड़ा थोड़ा काटें तरफाएं तरपाएं और काटते रहें और एक तरीका यह है का इसा कटान काटें दुबारा कटने लाइक ना बचें जैफे दो से अगर इनको simplify करोगे तो यह 32 और यह 64 यह तरीका हो गया फिर से अभी यह दो कटेगा दो से तो 16 और कितना आएका 32 समझे ना मैं पूरा कांसेप्ट बता रहा हूँ ऐसा क्यूं सब बता रहा हूँ देखो अभी यह दो से फिर कटेगा 2 अठे 16 और दो से फिर काटोगे अभी जा रहा है आगे अभी बढ़ रहा है अभी कोई दिक्कत नहीं जाने दो जाने दो जहां तक जा रहा है जाने दो फिर 2 से काटो 2 चव काट 2 अठे 16 फोला इतना से भी अभी इनकी जो है ना आत्मा ने ठंडी हुई अभी और कटे गई है क्या करेंगे फिर 2 से काटोगे 2 दूना चार अभी एक इस्टेप नहीं भी दो इस्टेप कटेगा इसको मैं उठा की इधर ले आता हूँ फिर बताता हूँ चलो यहां सीन को यहां ले आता हूँ चलो इधर आजा अब यह तो सब छितरा भीतरा हो गया रुख जो बताता हूँ बता रहा हूँ मैं जो बताना चाहता हूँ उसके लिए थोड़ा सबर करोगे तो मिलेगा भीया फालतू का कच्चा पक्का बदाम देखते हो रील देखते हो यूटूब पे 60 वीडियो तिन तिन घंटा देखते हो लेकिन 30 मिनट मैत पढ़ने में नानिक मामिक मौसी सब मर जाती है काहे को क्योंकि ये जिंदगी में काम आने वाली चीज है अच्छी चीज कभी अच्छी नहीं लगती है एक बच्चा को दबाई पिलाना है तो उसे अच्छी नहीं लगेगी उसे चॉकलेट दे दो कुछ खाने की चीज दे दो कहीं खेलने वाला मज़ाधार दे दो मज़ा आएगा वह हाल है अभी कोई एक अच्छी से आके ऐसे ऐसे दिखा रही होती तो तुम बहुत ध्यान से देखते कपड़ा और वोड न दीखता क्या किस कलर का है कई से बस तुम वही देखते हैं जो तुमें देखना है लेकिन क्लास में नहीं ऐसा कुछ ही नहीं देखोगे क्या देखो 2 से काटेंगे कितना ऐगा दो दूना चार दो चोव काट फिर दो से दो एकम दो और दो दुना चार देखो फाइनल में अब आ गया यही आंसर है मेन इसके आगे नहीं बढ़ सकता है लेकिन इतनी बड़ी हो जाई करने का जरूरत थी मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि इनको simplify कैसे करते हैं उसका तरीका क्या है competition की परिच्छा में तिर्देना देर में छुट्टी हो जाएगी अब बताता हूँ चलो यह हो गया इतनी कहानी खतम इनको मिटाओ हटाओ भगाओ अब बता रहा हूँ देखो यहाँ पर इनको सब मिटाओ देखो बताता हूँ तरीका क्या है जो मुझे समझ में आ रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ इनको तरीका यह है कि 64 मैंने लिखा था 188 लिखा था ना भईया तो सबसे पहले तो यह तो आपका उतना जनरल नालेज होना चाहिए छोटी छोटी चीजे है कि आप जानो कि यह दूइनों चोर-चोर मौसेरे भाई हैं यानि 64 के पहाड़ा में 188 आता है लेकिन हमें कहां आता है 64 का पहाड़ा कभ याद करे थे 64 कर टेबल को नहीं करेगा नहीं पता है ठीक है कोई बात नहीं दूफरा तरीका है इन दोनों का अचसीएफ निकालो एकुद स्यवन में पहले ही पढ़ांगा दिखाया हूं नस्यी निगालो मेरे भाईया बाबू एक। है प्रेश्ट कामण फैक्टर है कि और जाई बोल रहा हो ना है इस यस मतलब वह बड़े से बड़ा है गुडन खंड जिससे यह दोनों कड़ जाएं बड़े से बड़ा तो इन को भाग करोगे तो राईगा एक आएगा क्योंकि अपने से हार कोई हार जाता है और 64 से जब 128 को भाग करोगे दो आएगा तो सिंपल में एक बटा दो आ गया इतना बड़ा नोटंका करने का जरूरत है समझ में आ गया सभी को पका क्लियर हो गई बात एक दम फाइनल चलो तो बस यही तरीका था इसका यही तरीका था भाईया यही तरीका था और कुछ नहीं था बस हो गया खतम कहानी खतम पैसा आजम 12 बजगे पैसे है यार पहले हम लोग छोटे थे न लोग कहते थे 12 बजगे बुड़ाव मर गये चला के दारा छुट्टी होई गए 64 एकम 64 64 दूना 182 बस हो गया इतना लेकिन यह चीज आपको आनी चाहिए या तो आपको नार्मल तरीका पता होना चाहिए या तो आपको HCM निकालना आना चाहिए यह काटने ओला तरीका था अगर रेगुलर पढ़ोगे तो फिर पूरा मिलेगा सब ठीक है सिवानी जी डियलेट की कलास होगी बिल्कुल हाँ नटांगी मतलब ड्रामा बीबू कमेंट कर रहा है उन्नती गुस्सा हो गई क्या हाँ बहुत जादा गुस्सा हो गई गदा नहीं तो गंदाईला मलिच पढ़ना लिखना नहीं है गुस्सा हो गई का बताओ नहीं तो याद मत्या कर लें अगर गुस्सा हो गई हो तुम तो चलो देखो अगला अगला चैप्टर है परफेंटेज बिल्कुल बहुत ही मीठा स्वीट सा चैप्टर है परतिफ्यत इसको जितना पढ़ने में मज़ा आता है ना उतना उससे ज्यादा फील करने मज़ा आता इसको देखो कईसे बताओंगा भी बताओंगा सबर करो देखो समझो बोर्ड मास भी आएगा सब कुछ आएगा एक बार दिखा देता हूँ फिर थोड़ा थोड़ा ट्रेलर आगे दिखाओंगा ने कुछ लोग बोर हो रहे हैं ना अगला चैप्टर में यह पड़ेंगे प्रॉफिट एंड लास क्या-क्या पड़ेंगे इसमें सारे कंसेप्ट जो बेसिक पढ़ाओंगा इसमें देख लो जो इसमें लिखा है एक एक जामपल है और भी चीजें इसमें होंगी जितना लिखा है वो तो नहीं छोड़ेंगे और भी चीज़ें पढ़ाएंगे ठीक है इस्क्रिंसाइट लेते जाओ फटाफट अगला बाबु सात्वे में पढ़ेंगे वर्गमूल घनमूल सबको दिख रहा है ना अर्जुन बच्चा सब पढ़ाएंगे सब पढ़ाएंगे तुम्हें कुछ नहीं आता है मुझे पता है हमारे ऐसे कंडिडेट फोन करते हैं सर मुझे यूपीसी का सी सेट देना है बेसिक मुझे सब आता है बस तुम यूपीसी वाला बैद पढ़ा दो हम पूछ लिए सवाल अच्छा जी आपको सब आता है एटी सवाल बताओ नारवली में सवाल पूछता हूं तुम याद रखना कि जैसे 90 के कोण को सम कोण बोलते हैं वैसे 180 के कोण का नाम बताओ आप बताओ क्या होगा यही सवाल मैं कई बार पूछा हूं बहुत से ब लग रही थी मिखेर सर मेरी वाली नहीं मुझे मैध का खलाश चाहिए चाहिए पढ़ेंगे आप ठीक है कुछ बाते हुई पर कहा कि सब्सक्राइब तो करें मुझे नहीं पढ़ना है मेरी वाली को पढ़ना है यह मतलब सवाल पूछे तो बात कर आओ तो बहुत अफसोस में दुखी मन से बात करवा दिये अच्छा सर जी बतलाइं लो अब पूछा मैंने की बेसिक आता है बोली हां हां बेसिक में तीन मारक इसे हमें भी league अच्छा ठीक है दुरियन सवाल पूछा पूछ दीन पूछा एक को नहीं बता पाई याग एक जाम्पल पतारों इसमें किसी की बेजयती नहीं है ऐसे हमें भी लगता है जब तक परिच्च्छा में नहीं बैठे लगता है हम मारेंगे उलट के पलट जाएंगे लेकिन परिच्छा में बढ़ते लगता है को नहीं आया तो इस लिए अपना जो है प्रेक्टिस बहुत जरूरी है अंजली बर्मा शिरो मनी चांदनी राजपूजी गुडिबनिंग बहुत बहुत गुडिबनिंग चलवाई आगे यह हो गया घातांक और करड़ी में पढ़ेंगे घातांका नियम करड़ी का नियम है इस सब पढ़ेंगे हो भाईया का देखो एई का लिख रहा है इस सब पढ़ेंगे येमे जैसे संख्या दूह है न करड़ी का नियम में ठीक है यह सब पढ़ेंगे ये समय अईसे अजीब टाइब का सवाल होता है काओ कि दूठी वर्गमूल काय लगा दिए अभी सिंपल वाला ही बता रहा हूं नहीं तो कुछ लोग पहलें बेवस हो जाएंगे कहेंगे छोड़ो मैथवयत हमारे बसकर नहीं है अईसे टाइब का ठीक है इनका भी वर्गमूल निकालना सिखोगे इसमें अगर जोडने माला आगे अंडरूट तीन जोडना है तब क्या होगा यह सब इसमें पढ़ेंगे करडी भी इसमें हम इंक्लूट कर देंगे चोटा मोटा ठीक है अगलें पढ़ेंगे आउसात आपने अक्सर सुना होगा कि हमारी जो बाइकिया ना बड़ी अभरेज देती है और कुछ लोग कहते है बहुत ही तो तेल नहीं खून पीती है डारेक्ट तो और अबरेज निकालना सीखेंगे आउसात निकालना सीखेंगे इस चैप्टर में भींडायक मिस्रा आपका ये एक हफ्ते से पता नहीं का पाल लिख रहा है ठीक है लिकलो करिया लो तुम भी करिया लो कोई बात नहीं गीता क्या करें कि यूटूब पे डेली पढ़ाएंगे सर जी नहीं डेली तो नहीं पढ़ा पाएंगे यूटूब पर लेकिन बीच बीच में हम पढ़ाएंगे आपको टाइम बताएंगे तीफरे दिन दूफरे दिन दूफरे दिन दूफरे दिन जब भी जितना टाइम नि जैसे इसमें कुश्चन अक्सर ऐसे परिक्षा में आता है पर्थम पांच अभाज संख्याओं का आउसत ग्याद कीजिए कर लोगे पर्थम पांच अभाज संख्याओं का आउसत संख्या 25 से लेकर के 100 के बीच की सभी भाज संख्याओं का एवरेज ग्याद कीजिए ऐसे सी सेट सूपर क्या बोलते हैं उसे सूपर टेट सीट एससी सीचेसल हो गयरा में बहुत से जो लो लेबल की परिक्षाएं होती उनमें ऐसे से छोटे-छोटे कुश्चन आते हैं पेज मिलेगा कापी बैट के खर्रा करो गया इसा नहीं करने का टाइम मिलेगा ठीक हैं समझ रहें ने बाबू तो ये सारी चीजें आवसात वालें पढ़ेंगे जैसे एक कार 50 किलो मीटर की दूरी में से 10 किलो मीटर 180 की स्पीड में जाती है बागी का जो 40 किलो मीटर है वो 100 की स्पीड में जाती है तो बताओ कार की आउसत चाल कितनी होगी ये सब पूरा कंसेप्ट इसमें पढ़ने वाले हैं ठीक है भाईया ठीक है बाबू आगे बढ़ते हैं बहुत टाइम नहीं जादा इसको डिस्क्र ये सब कुछ आपको मिलेगा अगर आप हमें PBR study को यानि टेली गराम पे जोईन किये हैं क्योंकि हम वाटसप पे जो लिंक को अगरा भेज रहे हैं उसको बंद करने वाले हैं हमारे तीन नमबर वाटसप ने बैन लगा दिये हैं तो बाबू वाटसप पे हो नहीं सकता कु जो लोग कहते हम जौब नहीं करेंगे हम तो बिजनेस करेंगे हम तो कुछ अपना काम करेंगे किसी की बात नहीं सुनेंगे अगर सकून से रहना चाहते हो तो नौकरी कर लेना कहीं समझ रहो? कहते किसी की सुनना पड़ता है मैंने अनुभव किया पिछले 3-4 साल से अगर नौकरी करोगे तो तुम्हें 6-8 गंटे सुनना पड़ेगा किसी की बीच-बीच में कभी-कभी लेकिन अगर बिजनेस करोगे न तो भबुवा 20 गंटा सुनना पड़ेगा 24 गंटा में किसका अपना आपकी आत्मा नहीं आपको जीने देगी यह होता है टेंसन जिम्मेदारी होती है ठीक है? वो हमेशा खीजती रहती है लोग आते हैं मैं उसी कुर्सी बैठा रहता हूँ लोगों की सिप्ट खतम हो जाती 8-8 गंटे दूसरा आता तीफरा आता लोग चले जाते हैं मैं उसी कुर्सी पर वहीं जगा रहता हूँ समझ रहो? तो यह होता अपना काम जिम्मेदारी नहीं जीने देती है सोचते थे अपना काम रहे का घूमेंगे एस करेंगे बीबी होगी गर्ल्फेंड होगी यह होगा वो होगा बड़ा मजा आएगा लेकिन देखो दुनिया सुनसान क्यूं पता है यह कि इतनी चिम्मेदारी होती आपके पास वक्त ही नहीं कुछ करने का करो के क्या ट्वालेट में भी जाओ तो वाट्साप वाली मुबाइल लेके जाना पड़ता है रिपलाई करने के लिए जबकि हैं 3-4 लोग साथ में फिर भी होता ही नहीं इतना काम होता है ठीक है तो यह चीजें होती है यह भी आपको इसमें आनी चाहिए जाननी चाहिए ज़रूरी है हाँ बीच की कुछ क्लासें आपकी स्पेसल क्लासें होंगी जो PBR स्टेडी के स्पेसली इस चैनल पर होंगी राजकुमार यादो सर मैट्स ठीक है इसका रिपलाई मैं खुद ही करता हूँ इस चैनल का सब कुछ मैं खुद करता हूँ हमारे कोई assistant इस पर कुछ नहीं करते हैं तो आप इसे जरूर सब्सक्राइब करके रखना जिसका नाम है राजकुमार यादो सर मैट्स इस पर आपको कुछ special क्लासें मिलेंगी इन्हें अभी तुरंट कहीं लिख के रख लो भया ठीक है? भूलना नहीं कभी चलो आगे बढ़ें अगला चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग क्या? अनुपाद समानुपाद अगला क्या पढ़ेंगे? अनुपाद समानुपाद सीवा जी कमेंट आपका आ रहा है अगला क्या पढ़ेंगे बाबू? अनुपाद समानुपाद chapter number 10 में पढ़ेंगे जिसमें ratio निकालना सीखेंगे ratio के रूप में question दिये गए होते हैं उनका answer कैसे find करेंगे जैसे देखिए competition में आजकल ऐसे question आते हैं परिक्षाओं में ऐसे question आते हैं जैसे question है तो एक कमान बताईए कर लोगे बहुत आफान तरीके से इनका पूरा concept हम आपको सिखाएंगे अगर आप इस chapter को देखेंगे regular में आएंगे ठीक है ये सारी चीज़ें इसमें होंगी रामजन बिरेन सिंग बाल गोबिंद पाल गीता सिंग बिसाल यादो सब बताएंगे बाबू बस लाश्ट तक देखो भी लाश्ट में सब क्लियर हो जाएगा थोड़ा सबर रखो चलो तो यह होगा दफ नंबर चैप्टर यह सारी चीज़ें इसमें होंगी जैसे एक चीज़ और सुन लो छोटा से बता देता हूं जैसे आगर कहा जाए कि बारा बटा बीस को अनुपात में बदल ये अनुपात में बदल लोगे इसको रेसीयो में रेसीयो इनका फाइंड करना है कैसे करोगे बहुत आसंट है बहुत सिंपनल हैस्धम इसका मतलब क्या है जानते हो यह जो लिखा है इसका मतलब यही है 12 और 20 चाहे भाग में लिखो चाहे भिन्न के रूप में लिखो चाहे ऐसे लिखो या फिर इसको ऐसे लिखो इन तीनों का मतलब मेरे बाबू मेरे भाईया एक है इन तीनों का मतलब एक है कि वह लाला गलग तरीके फिल लिखा गया है ठीक है? समझ गए न? इनको अनुपात में कैसे बदलेंगे? इनको सरल कर ले वही हो जाता फाइनल में जैसे इनको कितने से कड़ सकता है दोनों चार से तो चारत यहीं बारा और चार पंचे बीस यानि इन दोनों संख्याओं का जो HCF है बाबू वो फोर होगा फोर से इनको डिबाइड करोगे तो 355 आएगा और 355 को मैं 3 रेशियो 5 लिख सकता हूं यह बिल्कुल जीरो लेबल वाली मैस है जो आपको मैं सिखा रहा हूं बाकी ऐसा कवनों परिक्षम नहीं आवा तो अच्छा लेकिन अगर यह ना आए ना तो कुछ नहीं हो जान ला याद रखना अगर बेसिक नहीं आती तो कुछ नहीं होने वाला और यह भी भरम में मत तो दोनों जरूरी है पहले बेसिक फिर आपकी परिक्षा का सिलेबस वाला तो यह चीजें इसमें हम पढ़ेंगे आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यह आपका होगा अगला चैप्टर जिसका नाम है सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंड इंट्रेस्ट वगरा पढ़ेंगे इसमें हम लोग पढ़ेंगे मूलधन मिस्रधन ब्याज दर यह सब इसमें पढ़ेंगे कि समझ रहे हो जैसे अगर कहा जाए कि प्लाने ने दफ हजार रुपईया दस परसेंट वार्सिक ब्याज यानि एनुवल इंट्रेस्ट पर लिया तो तीन साल बाद वो फलानी को कित इसमें पढ़ेंगे जैसे मैं एक छोटा सा सवाल देता हूं अगर तुम्हें मन करे तो कर लेना और ना मन करे तो मत करना क्योंकि बिना मन के कुछ नहीं करना चाहिए जिंदगी यही कहती है जो मैंने सीखा है कुश्चन है यदि यदि राम कुमार ने दफ हजार रुपया दफ हजार रुपया 12 परफेंट वार्फिक ब्याज की दर्फे तीन साल के लिए एक साहुकार से उधार लिया तो यह बताओ कि 3 साल बाद वो साहुकार को कितने रुपय की ब्याज पेमेंट करेगा बताओ कमेंट करके कर लोगे दनिस सिद्धिकी राजिया अरजुन भाई बिसाल उतकर्स क्लास भाई आरा सबको समझ में चलो आगे बढ़े कि यह आपका समरपन्ट 2.0 बैच में होगा यह अपने में एक दम दद्धा है इनका एक अलग दुनिया है अगर मैं इनको इसमें सामिल कर लूँगा तो यह धूम मचा देंगे तो भाईया हो बाबू हो इनका एक अलग बैच है उसमें यह सब वोगा जिसमें इसे कह सकते ह तो मैंने बच्पन में सुना था एडवांस लेबल मैत की अडवांस का मतलब आप समझ लो अलजेब्रा जो मेरा मानना है बाकी अलग-अलग लोग का अलग-अलग मतलब होता है ठीक है हमारे कॉडिंग तो इसमें बेसिक अलजेब्रा पढ़ेंगे मतलब एक अलग गणित होती है समझ रहा हो अलग गणित होती है जैसे अब तक आप जो मैथ पढ़ोगे उसमें 12 में दूई जोड़ोगे ना तो भाईया 14 होई जाएगा लेकिन इस वाली मैथ में का होगा ना चच्चा अगर चारे मे हम ए जोड़ेंगे ना तो यह पांच ए होई जाएगा इनका यह अलग कंसेप्ट है और अगर इनका हम गुड़ा करें ना तो यह होई जाएगा चारे का स्कौायर यह अलग मैथ है इसका अलग सिस्टम है यह सब चीजें बेसिक अलजेब्रा छेत्रफल आयतन बृत संकु तिर्भुज समीकरण और जेमेट्री टेगनामेट्री उचाई दूरी यह सब आपके नेक्स्ट बैच में होगा वह बैच आपकी तीस तारीक से आ रही है ठीक है भाईया ठीक है बाबू किसी को कुछ कहना है तो बोलने जाओ समीक्षा यादो ठीक है बेरी गुड अर्जुन भाई इन्होंने नाम में भाई लगाया नहीं तो को यह मारे भाईया आ गए नहीं भाईया नहीं वह गधा टाइप गाई बीच बीच में ना जुगार डूनता रहता है फेटिंग करता रहता है यह आपको दिख रहा होगा बढ़िया यह समर्पन बैच की कुछ विसेशताएं हैं जिनमें आप देख लो क्या क्या होगा दिख रहा ने बाबू दिख रहा है ठीक है मैं कमेंट सबका लूँगा थोड़ा सा सबर रखो थोड़ा सा सबर रखो मैं सबका कमेंट लूँगा आओ इधर आओ चलो इसमें क्या क्या होगा कैसे देख लो किलियर देख लो कि यह 25 जनवरी से एक बैच सुरू हुआ है लेकिन अब यह भार चुका है अब इसका मैं सीकेंट पार्ट ला रहा हूं सीकेंट बैच 30 जनवरी से ठीक है इसमें क्या-क्या होगा देखो कच्छा एक से लेके 10 तक का पूरा complete syllabus होगा NCRT pattern होगा ठीक है समझ रहो NCRT में जो भी पाठिकरम है यह सब NCRT में ऐसा नहीं कहीं बाहर से है कुछ जितना भी chapter topic में आपको बता रहा हूँ सब NCRT की सिलेबस में है ठीक है और बिल्कुल 0 से सिखाया जाएगा एकदम सुनने से सिखाया जाएगा अगर आप मेहनत करने को तयार हैं तो कुछ condition के साथ मात्र एक महीने में पूरा basic खतम करने का भी option है आपके पास सिर्फ एक महीने में पूरा basic खतम कर सकते हो ठीक है और कुछ सर्तों के साथ गड़िश सिखाने की संपूर्ण गारंटी बिल्कुल सही सुना आपने संपूर्ण गारंटी मैद सिखाने की पूरी गारंटी चाहे आप 70 साल के हो गया कोई दिक्कत नहीं लेकिन condition क्या है condition सुन लो कोई बड़ी लंबी चोड़ी नहीं है सबसे बड़ी कंडिशन यह है कि आपको पढ़ना पड़ेगा बस कोगे वकलोली कौन सी कंडिशन है नहीं सही बोल रहे हैं आज कल खाईवा मेहनत नहीं करना चाहता है वह परिच्छा के दो दिन पहले तो सिरीज ले आता है चार दिन धर ज़र आलटा पलटा कालेज पता क सब्सक्राइब लगा लिए पेपर देने भी नहीं गया आजकल का यह है किसमें में बता रहा हूं अक्सर ज्यादा नार्मली ग्रुजेशन में हो रहा है जो लोग ग्रुएट होके बैठे हैं पोस्ट ग्रुजेट होके बैठे हैं यूपी की 100% सही बात बता रहा हूं सबक गदाहा गारंटी के मतलब थोड़ी कि मैं तुम्हारे अंदर घुच जाओंगा आत्मा में पढ़ना तो पढ़ेगा न अदूसरी कंडिसन यह है कि आपको नोट्स बनाना पढ़ेगा ठीक है लिखना पढ़ेगा जितना पढ़ोगे लिखना पढ़ेगा और तीसरा का है कि आपको सीरियल बाई सीरियल जितना कलास देंगे सब पढ़ना पढ़ेगा छोड छोड के नहीं इतना कंडिसन थी बस यही छोटी सी इतनी कंडिशन थी, समझ गए ना, बस इतने कंडिशन थी, तो बस यही कंडिशन थी भाई या, आईए आगे बढ़ते हैं फिर, हैंक कर रहा है, यह गदहा, कनी का हैंक कर रहा है, हाँ, इसमें इस्पेसली आफर यह है, आपका, एक बैच तो भर गया, सिकेंड बैच के लिए आप इसे इन्रोल कर सकते हो, पूरे 700 का डिसकाउंट मिल रहा है, अगर आप चाहो तो इसमें इन्रोल कर सकते हो, ना चाहो तो कोई बात नहीं, यूटूब पर हम आपको बीच- कोड़ी बेन दो, लेकिन अगर चाहते हो प्यार से पढ़न सकून से, बिल्कुल हमारे दिल के करीब हो करके, तो आप इसे जॉइन कर लो, फिर प्रसनली आप हमसे बातचीत कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं, अपनी क्लास कोर्स से संबंदित, सुनो पहले, तो कच्छा ब कुछ नहीं है, छूने तक को नहीं मिलता है, है ना, अदेखिन के अंदर अंदर बहुत कुछ होता है, तो भाईया, यह सब देख करके, सब कुछ नहीं हो, मुझे देखोगे, तो कुछ नहीं होगा, सीखोगे, लाइफ में कुछ आगे बढ़ोगे, है ना, तो यह परिसान समय में पढ़ना है बाकि YouTube पर इसके भागा सबीज में आते रहेंगे अंक क्या होता को के संख्या क्या होती हैं और संख्या के प्रकार बाठ करेंगे और फिर उन के आगे उनको सब्सक्राइब दिखाएंगे हैं कि उसके पहले आप सारी free class के लिए telegram पर हमें जुआइन करना न भूले क्योंकि इस पर ही हम सारी class भेजते हैं ठीक है भाईया ठीक है बाबु इस पर ही भेजते हैं इसका फुल कोर्स PBR चलो मैं ऐसे नार्मली अंक बता देता हूं फिर मैं दिखा भी दूंगा परिभासा ठीक है भाईया देखो अंक क्या होता है में रूप से अगर हम बात करें तो जो हम टॉपिक लिए थे यहां पर कुछ हम लिखके भी लेके आये थे का आपको दिखाएंगे बहतरीन तरीके लेकिन कुछ ज्यादा मज़ा नहीं आई क्योंकि अंक में कुछ है नहीं लेकिन हमने सुरू किया तो मुझे बताना है ठीक है अंक क्या होता है ऐसी मतलब देखो यहां पर यही तो आप जानते हो अंक है न इनकी परिभासा क्या दें हम यह बताओ एक से लेकर के नौ तक इ एक ऐसे चिन्ह एक ऐसा सिंबल जिसका परियोग हम मैथ के नंबर यानि संख्याओं को लिखने या काउंटिंग करने गिनने मापने अधी जगा परियोग करते हैं वह आंक कालाते हैं यह क्या एक सिंबल है ठीक है समझ रहे हो यह क्या एक सिंबल है मैथ के यह कोई मैथ नह नाम लिखो तो आपको क्या ABCD यूज़ करना पड़ता है अलफावेट ना क्या बोलते हैं इसे अलफावेट ही बोलते हैं और अगर एक से अधिक लेटर आपस में मिलते हैं तो नाम बन जाता है ना जैसे माली जीए रवी आरे वी आई इसमें देखो चार अलफावेट मिला ना ए से जड़ तक कि अगर आप ले लो तो उसमें से चार मिला तो अभी बन गया ना तो वैसे भाईया हो बाबु हो अगर इने में से हम दो निकालने इनको तो देखो 23 बन गया तेश क्या है एक संख्या बन गई नहीं बन गई ना लेकिन ये आंकेले में जो है ये कोई सं समझ रहे हो तो बोल चाल की भाएं सापर न जाएं बोल चाल में प्राया अंक को संख्या भी बोला जाता है उनको वो एक अलग बात है लेकिन रियल्टी यह है आगे बढ़े तो अंक समझ गए ये ऐसे सिंबल है जिनका परियोग मैज को या मैथमेटिक्स के जो नंबर है उनको सो करने के लिए दिखाने के लिए परियोग किया जाता है बस यही मोटी मोटी बात थी आए अब बात करते हैं में इनका कहीं परिभासा तो पूछा जाना नहीं है लेकिन बेसिक से पढ़ना है तो हमें हर चीज सिखाना है अंक हो गया क्लियर किसी को को कोई दिक्कत कई separately कोई समस्य नहीं न थीक है бесп oraz शंक्या क्या होती यहां से बात करते हैं मुखता यह शुर्ण होता है कि संख्या देखो भईया बाबू कि दो या दो आगगा के समुको संख्या कहते है। आगर मानली जीए मने यहां पर लिखा 357 तो यह क्या हो गया, 357 यहाँ पर 3 अंक सामिल है तो 357 बन रहा है, एक संख्या है 4 और 2 यह दोनों अंक मिला करके 42 बना रहे है ठीक है, यह क्या है, संख्या है समझ गया, दो या दो से अधिक अंको के समू को संख्या कहते हैं आप इनकी परिभासा ऐसे बना सकते हो बागी कहीं परिभासा और रिभासा नहीं पूछा जाता है लेकिन हाँ आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए ठीक है भाईया कमेंट सब का आ रहा लेकिन मुझे फोन में देखना पड़ता है तो जुखकना जिन्दगी से रिल्लेटेड एक बात बताऊंगा देख अ क्या होती इनको इंग्लिस में रियल नंबर बोलते हैं बादु क्या बोलते हैं पिरेमि प्रेम का का साधी के पहले बच्चों के नाम भी तयाएं कर लेते हैं यह काल्पनिक संख्ख्या की वह हाल है आगे पता चले होए कि ना होए वह अलग बात है आए इसमें बढ़ें आगे यार रियल नंबर जो होता यह क्या होती है यार परिभासा इसमें ने लिखाया क्या मैंने परिभासा इनको बाद में एक-एक को explain करेंगे ठीक है सबसे पहले हम इनके category को देख लेते हैं ठीक है इनके परकार देख लेते हैं नहीं कुछ लोग कहेंगे नहीं पहले परिभासा दिखाओ क्या होता है रुको पहले वही दिखा देता हूँ फिर आगे बढ़ते हैं देख संख्या बहुत कम जगा मिलती है जल्दी कहीं मिलती नहीं है उनको आई लगा के लिखते हैं काल्पनिक संख्या की अपनी एक अलग दुनिया है चोटी सी वह बेसिक संख्या की महीत में चाहिए भ hen को ने बताइं शको इसका कोई मतलब नहीं ठीक है तो तो अंडर रूट की संख्याएं, नार्मल संख्याएं, दसमलो की संख्याएं, किसी भी आवस्था में हैं, वो अस्त बेस्त आवस्था, सारी आवस्था लगबक क्या होती है, रियल नंबर की ही होती है, ठीक है, समझ रहने बागू सभी को समझ में आ रहा है, हरी नंदर खरने प्र प्राप्त होती हैं वो सभी वास्तिविक संख्याइं कहलाती हैं जैसे इनको थोड़ा साओर समझ लेना यहां पर चैसे कोई भी संख्याओ आप ले लो कोई भी संख्या जो आपकेawat के मन में आये ऽाफ्र भख सभी संख्याओं क्या होती हैं ये सबी real नमबर ही हैं सभी क्या है इनकी दुनिया बहुत विसाल है कुछ भी लीखनों तुम consistent कि यह सबीक्राइश मौन तो कि यह संख्या की बात करें तो एधाय करें जिनका वर्गमूल है माइनस में आता है अब तुम कहो कि कौन सी च्वाज कमूल माइनस में आता है इसके बारे मिस्तार से बात करना पड़ेगा कोई मतलब नहीं है तो समझ गए जो में टॉपिक है उसको समझी है ठीक है जो आपके काम का है और कलास को छोड़के ना अगर मैद सीखना है मैं बार बार बोल रहा हूं अगर बीच में छोड़के भागे जिस चीज में आप बहुत जादा अपना चित मन लगा देते हो ना आप उसमें इक्सपर्ट हो जाते हो चाहे अच्छा काम कर रहो चाहे गडबड़ काम कर रहो तो इसलिए अगर आपको मैद सीखना है तो मैद में आपको वक्त देना पड़ेगा ये यूटूब भी समझत है वो चीज आप यूटूब पर जो चीज देखते हो वही चीज आपको यूटूब रिकमेंड करता है अगर आप रोज मैद के वीडियो देखोगे तो आपको यूटूब अगले दिन बहुत सारी चैनल दिखाएगा मैद वाले लेकिन अगर तुम कच्छा बदाम मैं अब हम रियल नंबर की बाठ कर रहे थे न वास्ति नीक संख्या ठीक है चलो और चलो है न मामी पापा बनना फैना को यह एसा जिसका नहों बहुत कमी ऐसे शते विरले है ना हमारे जैसे देखो आगे बात करते मतलब की पहले यह तो मजा की बात थी I am I mean कि इसको क्यों बताया इसका यही बता या इनके आर दीँ इनकी बिया हो जात फिर इनके दूई बचवा पैदा हो थे एक का नाम पर्मिय संख्या एक का नाम अपर्मिय संख्या ठीक है और जो रियल नंबर की देखो संख्या में मैंने बताया था दो भाग एक वास्तविक एक कालपनिक तो कालपनिक क्यों नहीं है कालपनिक वाले कि या दो टाइप है जो भी समझो फल पर्मिय पर मिया है इनकी अपनी अलग दुनिया दोनों की अलग-अलग कहानी है अलग-अलग प्रकार की संख्यायें हैं बहुत-बड़ा सब कुछ है आ आई ये बात करते हैं चलिए अब पर्मिय संख्या और पर्मिय संख्या यह चीज हम पढ़ेंगे क्या भी नए आप भैया पर्मिय संख्या का है यह बताओ आपके पिता जीत है तो आप लोग हुए दो तीन चार भाई पहले जमाने में ऐसे होते थे ना जो 90 की दसक के पहले क नबे अठान नबे तक वो सभी चर-चर पांच-पांच भाई भाई भेन होंगे अक्सर होते हैं न घर नहीं पूरा जिला होता था एक एक घर में हमारे कव में ऐसे भी लोग हैं जिनके साथ लड़के छे लड़कियां तेरा हो गए अभी तु कम सुन रहे हो एक और भी जिनक देखो के लगेगा 20 साल की हैं अभी मतलब डारेक्ट मंगल गरास नीचे आया थे धरती पर पाइदा ही नहीं हुए सची बता रहा हूं जो हमारे आसपास के लोग होंगे समझ गयों किसको बोल रहे हैं बाकी नाम नहीं बोलेंगे ठीक है तो अब लेकिन नहीं होता ऐसा क् क्यों पागी दू injusteम घृताई मिलती नहीं काहे करति दूसारी बात यह जब होने का Detroit होता है तब कर रहें पहले रेफिनल की बात कर रहे हैं परमिय संख्या की यहां पर हम ऐसा मान की चलते हैं कि इनके तीन लड़के यह तीन बच्चे इनके तीन पुत्र पुत्रियां है ठीक है एक प्रकृतिक संख्या एक पूर्ड फंख्या एक पूर्ड आंग संख्या समझ रहो प्रकृतिक संख्या पूर्ड संख्या और पूरांग संख्या अभी हम आपको टाइप सिखा रहे हैं याद रखना आपको बेसिक सीखना ना भया बाबू बेसिक सीखना क्या लिए ना तो टापिक वाइज पढ़्ना है ना नंबर सिस्टम सुरू हुआ है कोई भी परिक्षा दोगे यही सब इस्टार्ट होता है इसके बारे में आपको किलिएर हो गया उमीध है अगर कोई confusion है तो मुझे बता दे ना कि हाँ इसमें अभी tension है आप मुझे comment करके कोई दो-दो real number बताओ चलो कोई दो-दो real number comment करो अब होता है अगला next जनम भाई नया आउतार कालपनिक संख्या बागु देखो यह क्या चीज होती है इसके बारे मैं पहले बता दिया कि बेसिक मैथ सीखने के लिए आपको कालपनिक संख्या पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है ठीक है बेसिक मैथ में कालपनिक संख्या की कोई जरूरत नहीं है और हम इसको आपको भी बेसिक ही सिखा रहे हैं तोड़ देती है तब राह की चटान तक तोड़ देती है नदी जब किनारा छोड़ देती है तो राह की चटान तक तोड़ देती है बात अगर छोटी सी हो पर दिल में चुब जाए बात अगर छोटी सी हो लेकिन दिल में चुब जा इदम छाती फट जा जिसे बोलते हैं तो जिन्दगी के रास्ते भी मोड़ देती है ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों का दिल तूट चुका है बस थोड़े से आत्मा बचिये जिन्दा है वो जी रहे हैं याद तेरी आती है वाली स्टाइल में अगर दिल में चुब गया है कैतने कोची टूटता थे बहुत बड़ी एनरजी निकलती उर्जा निकलती है उस उर्जा को सही दिसा में लगा दो तो बहुत उपर पहुंच जाओगी है ना ठुक रहा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी चलो आज क्या-क्या पढ़ना अहां पर एक बार हम inflamपर दिखा दे हैं आपको एक बार दिखाया भी थे कै। और फॉर्ट इसमें हम क्या-क्राइन अध कर क आ पने देख लिया तंख्या देख लिया प्रकृतिक संख्या देख लिया नहीं देखा अभी प्रकृतिक संख्या बताऊंगा अभी तो संख्या के परकार में पहुंचे हो है ना तो अब ये चीजें यहां पर हम पढ़ेंगे नेचुरल नमबर फिले करके इतना चीज़ें आज बढ़ेंगे ठीक है? आगे बढ़ें? आगे बढ़ें? प्रकृतिक संख्या क्या होती भाइया? देखो यहाँ पर क्या लिखा है? ऐसी संख्याएं जिने गड़ना के लिए परियोग किया जाता है वो नेचुरल नंबर कहलाती है नि प्रकृतिक संख्या कहलाती है ध्यान देना और प्यार फे देखना नेचुरल नंबर क्या होती है देखो सिंपल सी बात है मैं एक लाइन में बोल दूँ बाकी सब छोड़ो किनारे वन से ले करके अनन तक वन से स्टार्ट होगी जीरो छोड़ देना है बस वन से आनन्त की सभी संख्यां क्या होती नेचुरल नंबर होती है दूसरी भासा में कहें आयसी संख्यां जिने हम किन सकते हैं काउंट कर सकते हैं वो नेचुरल नंबर होती है आयसी संख्यां जिने हम फील कर सकते हैं अब वाली feeling नहीं आना चाहिए, जो तुम्हें आ रही है, feel करने का मतलब ये, कि जैसे मालो मैंने कहा मेरे पास एक pen है, तो ये एक pen है ये, मतलब मैं ना दिखाओं तब ही तुम्हें पता है कि एक pen है ता इसे ही होगी, है ना, ये तुम्हेरे अंदर feeling आ सकती है, लेकिन अग आगे का दो हैं तो दो जगा रखी जाएंगी ना, ये, दो जगा रख सकते हैं न, अलब तुम्हें कम से कम इतना तो सेंस हो रहा होगा, अगर पने पांच बोला तो, यानि सिंपल सी बात है, जैसे मैं कहूं कि भाईया, मैं आपके घर आ रहा हूं, पांच लोग आउंगा तो तुम फील कर लोगे, पांच लोग आएंगे तो पांच कुर्सी चाहिए, कुर्सी बैठाएंगे तो भाई, ने चटाई वटाएंगा अलग बात, बोलो, एक बार कमेंट करके बताओ सबी, मेरी बात आपके यहां तक पहुंच रही हैं अंदर तक की नहीं, फील करने का मतलब, जैसे माल लीजिए, होता नहीं, कहते हैं भाई, बरात आ रही है, देड़ सो लोग आएंगे, दूसरो लोग आएंगे, इतने लोग का खाना बनाना है, तो लोगों के अंदर फीलिंग आ जाती ही, कि देड़ सो लोग होंगे, तो इतना इतना आइटम चाहिए, को लाइक करेंगे, आपको आपके उसकी कसम है, किसकी, उसकी, जो लोग समझ गए, वो समझ गए, चलो, तो गड़ना के लिए जिनको परियोग किया जाता है, या फिर ऐसे कहें, ऐसी संख्या जो नेचुरल होती है, बिल्कुल, जिनको किसी ने नहीं बनाया, किसी ने नही खोजा, बिल्कुल नेचुरल होती है, वो क्या होती है, प्रकृतिक संख्याएं होती है, जैसे ये पेड, पौधे, जंगल हो गया, इनको किसी ने खोजा तलाफा नहीं है, ये क्या है, नेचुरल नंबर है, ठीक है बाबू, नेचुरल नंबर नहीं, मैं ये दिखा रहा ह नाम बदल दिया अलग है लेकिन बनाया नहीं किसी निसको बात समझ रहे हो ना तो बहुत सी चीज़ें हैं जो बिलगुल प्रकृतिक है नेचुरल है जिनको किसी ने बनाया नहिंए- खोजा नहीं है वो पहले सेए ठी थी जब इंसान आया जिसे नदियां हो गई पेड़ पौधे हो गई सूरज हो गई धर्ती हो गई यह सभी क्या है जहां तक मुझे पता है नेचुरल है बाकी मैं कोई ठेका नहीं ले रहा हूं चलो आगे बढ़ें यह सभी कया है नेचुरल चीजे हैं समझ रहा हूं काभ्यापंदित समझ में कारा है लौकुष्ण , कमेंट नहीं पढ़ता हूं रोज और नहीं पढ़ोंगाhou रेगूलर क्लास चेहीं मैं एक भी कमेंट नहीं पढण्व 2024 याद रखना तो तो यह मत कहना लाइब नहीं है लाइब नहीं कहते हो न तो अंदर से आत्मा जल जाती है चलो तो यह बात हो रहे थी नेचुरल नंबर की उमीद है कि आप समझ गए दूसरी परिभासा ये जो आपको दिखी रहा है है ना भाई या बाबू आगे बढ़ें अगर मैत सीखना है तो कलास पूरा देखना देखो टाइम तुम वहीं बचाते हो जहां नहीं बचाना चाहिए अभी मोबाईल में 60 वीडियो देखो गे तिन तिन घंटा हो जाएगा मम्मी उधर गरिया रही है खाना नहीं खाया है बैटा आदे जरवा लेकि साथ गूम रहे हो कहीं तो कोन बन हो मतलब नहीं कहें लगता है कि यूदन की तो कि वह हैं म्रोब एक रुख्जा मोत आजरा पीछे नहीं तो टाइम देना पड़ेगा आगे वढ़ते हैं डेटा बचा के रख़ा करो रोजड़ चलो तो यह सब हो गई कि आगे बढ़ते हैं पूर्ड संख्या पूर्ड संख्या को इंगलिस में क्या बोलते हैं होल नंबर क्या बोलते हैं भाईया बाबू होल नंबर का होता जैसा कि नाम से ही अस्पष्ठ है होल नंबर हां और होल कैसे होता देखे हो कहीं नहीं देखे हो whole मतलब bill, गड़ा, अई तो बोलता हैं इंगलिस में तो भाईया whole number का मतलब का होता है कि प्रकृतिक संख्या के परिवार में natural number में एक whole हो जाता है मतलब zero आ जाता है, ठीक है तो वो हो जाती है पूर्ड फंख्याएं, यानि मोटी मोटी बात करें तो प्रकृतिक संख्या के परिवार में zero को भी सामिल कर लेने पर जो संख्या बनती है वो whole number यानि पूर्ड फंख्या काहलाती है ठीक है, ये डाट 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 अनंत तक जहां तक भी जाती है तो समझ गए ना यानि सुनना को सामिल कर लेंगे रेफनल उसरीस नेचुरल नंबर के फाइमली में तो ये बन जाएगी क्या पूर्ड फंख्या, यानि अधूरे अधूरे फे थे हम तुमसे मिलके पूरे हो गए ये कौन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि तुमसे मिलके पूरे हो गए, हम तो आहीं है पाच्वी या छाट्वी सताब्दी में हुई थी और ऐसा माना जाता है कि आरभट जी ने किया था उसका जो परियोग उगरा किया था पहली बार दसमलो संख्या पद्दती में है ना, पहले से रही होगी सुनने वो अलग बात है, पहली बार जो परियोग करता है नाम उसी का होता है, है ना जैसे मानलो जो दुनिया में बहुत सारी चीज उपलब्द है कहीं कूड़ा कचरम पड़ी है तो उठाएक लेकि आए, सब के सामने दिखाए तो का कहेंगे, भाई यह फलाने लाए, फलाने लाए समझ रहे हो, तो वैसे क्या है, माना जाता है कि सुनन की खोज आरबट जी ने किया था और हाँ, अगर आरबट जी ने पांचवी या सथवी सतावदी में किया था, तो जो दस सिर रामड के कैसे गिने गए थे, कोई जानता है तो मुझे कमेंट करके बताना, और दूसरा सवाल यह मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह कड़वड है, वो बिल्कुल सही था, रामाड महाभारत बिल्कुल सही है, हम भी इंदू हैं, लेकिन कटर वाले नहीं है, मार काट वाले नहीं है, पूजा भी करते हैं, बगले मंदिर भी है, सब कुछ है, और वो बात भी सही है, कैसे हैं भी बताऊंगा भी, आप लोग ट्राइ करो, और हाँ, महाभारत में कवरों के जो सो, आपने सुना होगा संख्या, वो कैसे गिनी गई, चलो मैं इसका आंसर बता देता हूं, बहुत से लोग बता रहे हैं, ठीक है, सुथ, क्या नाम भी इनका नाम बहुत कठी, नहीं बोलूँगा, जाने दू, सुरुती तिवारी, हाँ कमेंट आ रहा है, लूसी आदो, ब बता देता हूं, बहुत काम की चीज है, पहले क्या होता था, जो संख्या की गिंती होती थी, वो संस्कृत में होती थी, ठीक है, तो नवम, दसम, ऐसे गिना जाता था, ठीक है, तो जीरो ऐसे नहीं लिखा जाता था, दस को ऐसे नहीं लिखते थे पहले, जब रामण के दस सिर ऐसे नहीं ऐसे होता था भाया दसम मतलब दस सिर उसके हैं जीरो की खोज नहीं थी जीरो का यूज भी नहीं होता था था ठीक है सब्द में लिखा जाता था सब्द में जैसे रोमन अंक्या रोमन रोमन संख्या भाई दसम लो संख्या पद्दती में जीरो लगता है ना सम हैं यह पांठ रहे दिखरए यह रोमन संख्र पद्दतीय ठीक है और संस्क्रित वाला तो यह सचाई की पहले जीरों की खोज तो नहीं ती इसी में कुछ ऐसे भी खतरनाक इनसान ँरे वो का कहते न कहतेगे यह पूर आक जुबधर सब कछए नहीं यह सब कालपनिक है जब सुन की खोजे नहीं हुई थी तो कैसे बता दिये कि दस्सीर है चाच्चा तब गिंती में नहीं गिना जाता था ठीक है अभी और पढ़िए तब जो है वो संस्कृत में गिना जाता था जीरो में नहीं ठीक है आगे बढ़ें चलिए तो यह क्या हो र जीरो की बात हुई है और जीरो नार्मल चीज नहीं यह बहुत बड़ी बात है हाया एक चीज और आजब हम लोग छोटे थे तब तक ऐसा कहा जाता था जब जीरो के खुज नहीं हुई थी तब कैसे करते थे पता है कहीं कुछ घटाते थे अगर ऐसे सब्ट्रेक करते थे तो यहां पर जीरो नहीं लिखते थे यहां पर क्या लिखते थे पता है यहां पर ऐसे लिखते थे घटाने के बाद कुछ नहीं ठीक है कुछ नहीं या फिर कोई मान नहीं मतलब ऐसे एक बड़ा सा सेंटेंस लिखा जाता था तो जीरो तो था नहीं तो कहीं भी जहां पर जी तो जीरो की खोज होने के बाद इतनी आसानी हो गई कि यह बड़ी सी लाइन इतनी बड़ी जो यहां पर लिखी जाती है इसकी जगाह पर एक चिन ऐसे जीरो बना दिया जाता है ठीक है तो यह भी बहुत इंपॉर्टन जनकारी है सबको समाझ में आरा बाबू आगे बढ़े ना आगे बढ़े चलो तो हाँ पूर्ल फंख्या हो गई आप क्या पढ़ेंगे पुड़ांग क्या-क्या पढ़ना यह तो तुम्हें पता है ना पूड़ांग इंटीजर बोलते हैं इनको इंटीजर पहले बता दिया हूं क्या-क्या पढ़ना एक बार यहां पर लिखी देता हूं देख लो पहले समसंख्या यह सब पढ़ेंगे अभी जाना नहीं है अगर सीखना है मैं तो और पूरी गारंटी के साथ मैं सिखाता हूं बिलकुल एक भी परफेंट की कमी नहीं बिसमसंख्या इसको इंगलीस में बोलते हैं और नंबर कहते हैं थोड़ा ओड हूं में समसंख्या क्या बिसमसंख्या ठीक है और क्या पढ़ेंगे भाज्य संख्या भाज्य संख्या को इंगलिस में composite number बोलते हैं जहां तक मुझे पता इसकी अंग्रेजी यह होती है ठीक है अब भाज्य संख्या ये दोनों बहुत मज़िदार है अब इसको पढ़ाओंगा न तुहां से यहांज के तुम गिर गिर पढ़ोगे प्राइम नंबर तुम्हारे एक स्वाइस अब आदाएंगे इसमें चलो सभी को समझ में आ रहा है न गीता सिंग आ रहा है अनुज कुमार सुकला जी आ रहा है चलो और का का पढ़ेंगे एचा चारू कजा भाईया परमिया परमिया भी पढ़ना है यह सब पढ़ना है परमिये संख्या रेफनल नंबर इस पहलिंग नहीं आती तो सर्च कर ले ना गूगल में ओ या ने यल है अपरमिये संख्या यह सब पढ़ेंगे हम लोग एकदाम प्रेक्टिकल करेंगे ठीक है यह सारी चीज़ें इसमें पढ़ना है बाबू ठीक है ओके छाप लो छापो चाहना छापो टेली गराम पर पीडियाप दे दूँगा ठीक है पुझाए ना लिखो कोई जरूरत नहीं है तुम मत लिखो चलो आई यह बात करते हैं फिर क्या क्या पढ़ना है इन सब को पढ़ना है पुडांक पुर्वंख्या हो चुका है अब बात करें पुडांकी हाँ एक चीज़ और आपसे अक्सर पूछा जाता है कहीं कहीं सवाल चोटा मोटा मिल जाता है लोग पुछ लेते हैं कि पुर्वंख्या की शुरुवात कहां से होती है सबसे चोटी पुर्वंख्या कौन सी है बताओ सबसे बड़ी पुर्वंख्या कौन सी है हाँ चलो बात करते हैं आगे पुडांक की इसको आप लोग सोचते रहना बताना आईए अब बात करते हैं पुडांक पुडांक को इंग्लिस में इंटीजर बोलते हैं इंटीजर से या इंटीजर एद इंटीजर ही बोलते हैं इंगलीस मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन करती है लेकिन आ इंदी बिल्कुल मस्त चलो बाकी इंगलीस होती वही है उसकी इंटीजर ये क्या है वही है कौन से जानवर का नाम है चलो देखो तो तुम समझो तो तुम ये क्या है नमबर लाइन इन्हें संख्यर एखा बोलते हैं जानते होग नहीं इनके राइट साइड जो होते हैं वो सभी प्लस में नमबर होते हैं इदर साइड जो होते हैं सभी माइनस में होते हैं को अब एक है जो भी है चलो अच यह अचाने लिखा जाए गरूप जो एक मिनिट यह माइनस वन माइनस टू माइनस तीन माइनस चार तो यहां पर दिख रहा सबको क्लियर सभी को समझ मेरा एक पार बोल दो हाँ यस और सभी साथी सेशन को लाइक कर तो बादू ऐसे मज़ा नहीं आती यार देखो मैं अपना ना सब कुछ इसी में दे रहा हूं तुम्हें जो कुछ मेरे पाफ है लेकिन तुम का कर रहे हो भाई हां लाइक तो कर दो ना भाई आप लोग अगड़बड कर रहे हो ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए किसी के साथ चलो बेरी गुडर बहुत अच्छे अनन्त हाँ सबसे बड़ा अनन्त होगा बड़े गुडर चलिए ठीक है सभी कर दिये याश्या अभी सब नहीं करें मुझे पता है ठीक है ना करो ना करो बताते हमिं तुमारा चलो बेकों इंटीजर क्या होता पूडांक क्या होता बाई पूर्र संख्या है ना होल नंबर उचको पॉजिटिव और निगेटिव सब मिला करके ठीक है यानि पूर्र संख्याओं में निगेटिव नंबर नहीं होता है माइनस के संख्या सामिल नहीं होती है ठीक है तो आप कह सकते हो कि संख्या रेखा पर उपलब्द सभी संख्याओ को क्या कहते हैं पूडांग कहते हैं एक यह तरीका हो गया मेरा बनाया हुआ कि संख्या रेखा पर जो भी नंबर है वो सभी पूडांग कहलाती हैं इंटीजर होती है चाहे वो प्लस में है चाहे माइनस में है यह पहला तरीका हो गया दूसरा तरीका क्या हो गया दूसरा यह हो गया कि इधर माइनस अनंत तक जाएगा न इधर कहा जाएगा दोड़ता हुआ प्लफ अनंत तक जाएगा दूसरा हम कह सकते हैं कि माइनस अनंत से लेकर प्लफ अनंत तक की सभी जितने भी numbers होती है जितने भी पूर्ल फंख्या है स्वरी पूर्ल फंख्या नहीं बोल सकते क्योंकि पूर्ल फंख्या सिर्फ positive होती निगेटिव नहीं होती ठीक है तो minus anand से लेकर plus anand तक की सभी संख्या है क्या होती पुढांक होती है निगेटिव निटीजर है अगर है और यह पूर्जट्या निगेटिव निटीजर है तो क्या है यह positive integer है धन फूर्डांक है ठीक है खैक भाया अगर यह 29 है तो क्या यह रिड़ पुढांक है निगेटिव इंटीजर है ठीक है तो सभी समझ गए माइनस अनंत से लेकर के प्लफ अनंत की सभी संख्यां क्या कलाती है पुढांक कलाती है या फिर संख्या रेखा पर उपलब्द सभी संख्या हैं जो होती है पुडांक होती है क्योंकि उसके लाँ और कुछ होता है नहीं संख्या रेका पर आप क्या पढ़ना है आप क्या पढ़ना है पुडांक के बाद समसंख्या क्या पढ़ना है समसंख्या चल भया समसंख्या क्या होती है इसकी परिभासा आप लोग बताओगे फटा फट बताओ इबेन नंबर क्या है चल बताओ इबेन नंबर क्या है को लदीव बच्चा पढ़ाई कर लो नहीं तो तुमको अम पटक किमारें के जान लो बसाओर कुछ नहीं ठीक है चुपपे पढ़ लो या तो आजीश राधा मित्थुन कबड़ी लवर कबड़ी हो यह बेतोर साथ है तेंतन न लिया बस तुम्हीं रहा जाया न ठीक है समसंख्या क्या होती है कोई बता रहा है 0246 क्या होती समसंख्या होती है नहीं वोच अच्चा इसी बात नहीं है ऐसी संख्याएं जिनका अंतिमंक यानि लाष्ट डिजिट जिनका लाष्ट डिजिट अंतिमंक जीरो दो एक मीनविट कायको बताए दोगे ढारेक नहीं बताने का पहले जलवाने का फिर बताने का देखओ होता क्या है पहले हम लोग यही पढ़ते थे कि ऐसी संख्या जिनको बात ढुरl से सफल आ जाए व अब तक हम लोग यही पढ़ते थे मुझे भी पता था जब हम कीपएड वाले फोन में रहते थे आईसा वाले अरे वाला वहीं कहीं रखा है तो लेकिन यह तजमाना का साथ साथना बदल गया क्यों क्यों क्योंकि अगर मालीजिये हमें कहा जाएक भाईया यह सम है कि भी सम है अब इनको हमें कहा हो दूई से भाग करो अब हम दूई से भाग करते करते ठाक गए ठाक गए बढ़ाय गए लड़का बच्छे आगए कह रहे पापा मत करो अब बस कर भाउत कह लिया अब कहतम करो रहा है इने दो बहुत भाग करे अं समझ रहो यह फिर मालो की यह आउर पड़ा है अब इनको कहें कि समय कि भी समय तो क्या करेंगे इनको भाग करेंगे दूरय से हम तो भाइव यह तरीका बहुत पुराना हो गया यह उस जमाने का हो गया जब कहते थे क्या आजा मेरे साजना तेरा ne अब बदल गया है ट्रेंड आप कहते हैं आना उत्वाजा वरना फलनम तयार है तो वक्त के साथ साथ चीजें बदल गई अब इसका कोई मतलब नहीं है अब यह है कि ऐसी संख्या जिसका लाश्ट डिजिट जीरो दो चार छे आठ आठ आएसी संख्या जिसका लाश्ट डिजिट जीरो दो चार छे आठ है वो समसंख्या है सिर्फ अंती मतलब नको देखना है बस देख के समझ जाना है देख के समझ जाना है नजर से नजर मिली बस समझ गए नजरे मिली दिल धड़का और धड़कन ने कहा क्या कहा बताओ तुम लोग बड़ा इक्सपार्ट हो बोल नहीं रहे हो अंदर अंदर मुस्करा रहे हो बीबू अनिल बर्मा स्टूर्यांस भाई ये मेरे नाम से रिलेटेड एक लोग का कमेंट आता है मैंका नाम नहीं बोलूँगा इन लोग मुझे चिड़ाएंगे बस याद हो जी बोलूँगा चलो सर पहले बिल्कुल कालमली पढ़ाते थे कहा मतलब भई एठी कहरा जानू कहां है जानू गई है अभी कहां अरे उदरे गई है कहीं चलो आगे बढ़ें पता है जानू लोग के साथ का होता है अभी मारे एक दोस्त है वो जानू की चक्कर में बहु ज्यादा पागल हुए पानी पानी हुए थे और उनकी जानूना अगले दिन किसी दूसरे कहां गई थी मतलब कुछ काम करने गई होंगे अब उनका जो है जितना भी प्यार था सब बैय गया उतने देर में यह तो दोका दे दिए पता नहीं किसके पास गई थी का करके आई अब बताओ उसका मंज देखो यहां पर समझो अब थोड़ा सा पहला देखो देखो यहां पर जैसे माल लो अभी कमेंट में सबका देखूंगा इन में से कौन सी संख्या सम संख्या है दिख रहा एक नहीं एक मिनट मैं कुछ संख्या दे रहा हूं पहले आप लोग ट्राई कर लो फिर मुझे बत पीफरा इनका कुछा इसा लिखा दिखाए पड़े का है इनमें कौन कौन सी संख्या हैं सम संख्या हैं कोई है इसमें सम संख्या बता जल्दी से कौन सम संख्या है वनिता भी स्नोई ससी कौन बीबी कह रहा है एक अधा बीबी ना बोलो रात का टाइम वह इसे डर लगता है इन लोगों को तो कौन संख्या है ऐसी संख्या जिसका लाष्ट का डिजिट 02468 कुछ भी होगा वो सम संख्या है यह तो है नहीं इसमें लाष्ट में है नहीं यह है यह भी नहीं है यह है क्यूंकि इसका लाष्ट का डिजिट 4 है इसलिए सम संख्या है इसका लाष्ट का डिजिट 8 है इसलिए सम संख्या है मान लो कि उनकी साधी हो गई है अब देखो मेरा देखो लग रहा तुम्हें नहीं न बस ये सबसे बड़ी पहचान है अब इसमें देखो कुछ लोग मुर जा रहे हैं चालो तो ये समझ गए सिर्फ देख के समझ जाओ बस पूछना नहीं है की हुई की नहीं हुई जैसे जो मैं बताया ना पहचान उसको देख जाओ बस जान जाओ आगे बढ़ें आगला चलो नेक्स्ट देखो इसमें जैसे तीन, साथ, पांच, नो, आठ वान, सेवन दूई, पांच, छे, आठ, एक, तीन, दो आठ, वन, साथ, दो, पांच, आठ, एक जल्दी इसमें कोई समसंख्या तो बता दो फटा-फट फिर हम आगे बढ़ें और फिर चलते हैं किसी को कोई डाउट तो बताओ नहीं न चलो भाई, पता नहीं कोई आगे खड़का राथा, गदा हागा निकांगा अभी कोई ओ क्लास है का भाईया इसमें समसंख्या क्या है, ये वाला है क्यों, क्योंकि ये लाश्ट डिजिट इसमें का क्या है, दो है, ठीक है सभी को समझ में आरा बाबू आगे बढ़े फटा फट, चलो फिर ताबट तोड़ा आगे क्लास चलती है, आगला क्या है, बिसम संख्या, क्या है, बिसम संख्या सभी समझ लेना एकदम प्यार से, और हाँ, ये बहुत ही मज़ेदार क्लास हो रही न, बोलो हो और नमबर, ये क्या है, चलिए, और नमबर क्या है, आईसी संख्या आईसी नमबर, जिनका लास्ट का डिजिट, वन, थरी, फाइव, सेबन, नाइन क्या होता है, जिनका अंतिम अंक, जिनका अंतिम अंक, वन, थरी, फाइव, सेबन, नाइन इन में से कुछ भी होता है, वो क्या कहलाती है बाबु, वो कहलाती है, बिसम संख्या है सिर्फ देख के जान जाओ बस, ओनली देख के जान जाओ, ठीक है रोहित किसी को बलाक नहीं करना है जिसको जो कमेंट करना है करने दो आज पूरा खुल के करने दो चलो जैसे अगर मैं इसमें आपको बता हूँ पांच आठ तीन दो जीरो जीरो तीन चार छे आठ सब इसी में है नव आठ दो जीरो जीरो तीन दो पांच जीरो जीरो इन में से ABCD में से कोई बिसम संख्या है क्या ABCD में से कोई बिसम संख्या है जल्दी फटा फट जबाब दो एनिवन ठीक है भाई लौकुष कुमार बेरे गूड गीता सिंग राज कुमारी बेरे गूड प्रांजल ओके डन सशी प्रभा पूजा यादो भी है ठीक है ठीक है ठीक है कि देख anál सीखना है तो सुरू से सीखना याद रखना थोड़ी थोड़ी चीजिय आती है लोग बहुत उष़लते हैं बहुत तरफड़ आते और फिर olv – तूपर ठंड़ा है तो जिनको थोड़ा भूत आता है वो भी सबर करें यहां पर देखें हां समझ रहे हो ना तुमको आरेडी पता है ये तुकाओ कि नहीं देखेंगे अभी देखते हैं और जो लोग अपना फेबरीट मन पसंद वीडियो देखते हैं चुप से छुप के कोई अगला ना देख पाए उसमें जो होता कि तुम्हें नहीं पता रहे था क्या तब को पत कि अगर आपको जो नहीं पता वह भी सी herb से ठीक है बारीकी से आरेट चलो तो इसमें क्या है बिसम संख्या की बात कर रहे हैं तो भाईया ये वाला होगा C और D ठीक है कौन कौन होगा C और D चलिए सम हो गया बिसम हो गया अब क्या पढ़ना है भाज्य संख्या भाज्य और भाज्य संख्या है ना भाज्य भाज्य पढ़ना है और काफी कुछ पढ़ना या दिल्ट कभी कलास है कि आज कि एलड़ वालों का सीडूल है क्या आप हले देख लेता हूं फिर बताता हूं पढ़ना तो बहुत कुछ है एक बहुत यह बहुत आई गरु है ए गरुम गरुशत है फिर आज को कहने कौनों कह रहा बरबाद हो जाओगे ने बरबाद ना हो बरबाद ना हो अब तो आ रहे हैं हम लोग क्या आपके प्यार मोहबत वाली बातों में आ रहे हैं जिनके लिए तुम तड़ फड़ा आ रहे हो कहते हैं बस चाहिए जिन्दा चाहिए बाकी कुछ कोई क्वाल्टी ने आगे नहीं आगे बोलेंगे यहां पर पहले टॉपिक डालते हैं तब इनमें दो पार्ट करतो भाई में टॉपिक अब आ रहा है मज़ेदार वाला मज़ेदार वाला टॉपिक आ रहा है जिसके लिए तुम तड़ फड़ा रहे थे अभी तक इसी में तो तुम्हें वह चीज़ सिखाएंगे क्योंकि ऐसा कुछ टॉपिक होना चाहिए न हम ऐसे बिना मतलब का थोड़ी बोले पहले समझोा बताता हूं तो लेकिन आप लोग याद नहीं रहते हो कंपोचिट नमबर डेखो समझो अब कैसे समझो भाज्या भाज्य में क्या अन्तर होता है देखो अब समझो मतलब की बात समझो फालतु की बात नहीं देखे अब भाज संख्या क्या होती है भाज संख्या क्या होती है पहले मौखिक सुन लीजिए फिर दिखा दूँगा यहां पर ठीक है जैसा कि मैं आपको मोटा मोटा पहले बताएं पहले वही सुन लीजिए तो भाया ऐसी गर्ल फ्रेंड जिसके एक के गर्ल फ्रेंड हो वह क्या होती है प्राइम और यह बॉय पर भी लागू होता नहीं गरियाना मत बात में कि आप तो यह तो भी रोधी हो गया दूर भी यह पात दूर होती है आपको पता है आज के 20 सा पैले गर्ल्रेंड वर्फ्रेंड नहीं हुआ करते थे मतलब स्धी क्योगां की साधी ठीडियाक ठीडैरा साल पईले उनको कुछ पता ही नहीं होता था तब ही हो जाती थी पिर अपना सारा एक्सपेरिमेंट सारी चीजें सारी मतलब जो भी तमन्ना है हर चीज उसी में पूरा करते थे सीखते थे अपना एक दूसरे में ठीक है तो कोई ऐसा कुछ नहीं होता था लेकिन आज कल क्या है आज कल भाई 30 साल तक 35 साल तक 25 साल तक कुछ मतलब बाकी आप समझी रहे हो ना तो होता है यह सब और कहीं छुपा नहीं हर जगा दिखता है ना तो यह समझ गया आप इनका रिलेशन में कहां से बताया आपको कहे को बोला जो एक्जामपल भाईया यह है वो जिनके सिंगल सिंगल होते हैं नहीं नहीं उल्टा हो गया यह नहीं यह वो हैं जिनके सिंगल सिंगल होते हैं और यह वो हैं जिनके अनलिम्टेड होते हैं जिनकी कोई लिमिट नहीं है फलाने के लिए उनका नाम फलानी है फलाने के लिए फलानी है फलाने का बात करने का टाइम वह है फलानी का वह है उनका वह है उनका वह है उनका वह में बस क्लास को पूरा देखना बस खतम ही होने माला है लेकिन में पॉइंट तो भी बचा है देखो इसमें जैसे मैंने एक संख्या ले लिया मानलो बहुत छोटा फर नंबर लेंगे बहुत बढ़का नहीं 12 तो भाईया इनके फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं 12 की देखो लो पैक्टर का मतलब जिससे जिसकी बन जा अच्छी वाली यानि इनसे अगर हम मतलब 12 में क्या करें अभी उपर की बात नहीं हो रही है अभी इसकी बात नहीं हो रही है याद रखना भी इसकी बात नहीं हो रही है याद रखना भी इसकी बात नहीं हो रही हो कि वो उसके बारे हम कर रहे है ठीक है तो एक मिनट रुको रुको पहले इनको हम अगले पेज पर समझा दें आपको देखो यहाँ पर फैक्टर का ट्राइब इन सब्वीं संख्याओं से बारी-बारी नंबर से इनको भाग करें तो जीरो से फमल आए तो वह kya हाए अगर जीरो से फाल ना आया तो फेक्टर नहीं है ठीक है सब्वी चलो देखो जैसे इनको गारेंगे तो बारा एंप सेसपल कितना जीरो मतलब क्या है तू जो है इसका फैक्टर है यानि यह क्या है टोयल जो है वो टू के साथ पूरी तरह से सर्टिसफाइड है यानि खुस है एकदम समझ रहे हो खुस है का मतलब कि सेसपल जीरो आ रहा है मतलब इसकी कोई तमन्ना नहीं बच रही है वागे सब जीरो है जैसे अभी तुमारा रिलेशन वाला बताया जिसके साथ तुम खुस रहते हो जिसके साथ सेसपल जीरो आता उसी के साथ तो चलता है जिसके साथ सेसपल बचने लगता है एकात इच्छाएं से रहने लगती है वो कहीं और खोजने लगता है है ना बोले एकदम सही बैट रहा है ना इस पर बैठ रहा है तो वैसे क्या है यहां पर सेसपल जीरो आ रहा है मतलब आप इसकी कोई इच्छाएं और नहीं बच रही दो से भाग करने पर यानि सब सुनने हो जारा है आपे कुछ नहीं बच रहा है तो यह क्या इसका फैक्टर है ठीक है गुरण खंड है आगे देखो अगला अगला देखो आज देखो एक और जैसे मैंने तीन से भाग किया अब तीन से भाग करेंगे तो यहां पर लेकिन ओए तुपके साथ भाग कर रहे हो दिखा रहे हो नराज हम अगर हम 5 से इनको भाग कर देना तो 5 दून9 दeS घटाने पर आया दो कि अब इनकी दो इत्चाएं पूरी नहीं हुई यानी ढ़ी सेंगिंग तो हम कहेंगे कि यह पांच जो है इसका फैक्टर नहीं है ठीक है क्या है इसका फैक्टर नहीं है यानि इसका क्या है गुड़न खंड नहीं है ठीक है क्योंकि पांच से भाग करने पर यहाँ पर सेसपल 0 नहीं आ रहा है बात समझ में आ रहे ने सभी को सभी को समझ में आ रहा है ना पांच से भा तो फिर चलो ले लो जो बचा है वो भी चलो भाई तो एक बात बताओ तुम अभी बहुत मज़ेदार बात तुम बताया ही नहीं दबर रखो बता रहा हूं देखो यह सबी क्या इनके फैक्टर हैं यह क्या है भाजे संख्या हैं अब इनके पड़ोसन है इनके जो जश्ट बाद है वो बिल्कुल खतरनाग टाइप की है इनके जो फैक्टर है सिर्फ दो ही है ठीक है तो यहां से क्लियर हो गया एक एक जामपल से कि आएसी संख्या जिसका गुडनखंड यानि फैक्टर सिर्फ और सिर्फ एक होगा बाकी द ठीक है तो वन क्या है वन हर किसी का फैक्टर होता देखो इसमें भी है इसमें भी है यह भाज में भी रहता हर किसी में रहता है नंबर एक बैमान यह हर किसी के साथ लगा रहता है वन और दूसरा वो संख्या खुद होगी दूसरा वो संख्या खुद होगी वो क्या होगा अभाज्य संख्या होगी यानि एक संख्या तो वन होगा एक वो खुद होगी स्वयम पर्जंट होगी देखो जैसे एक ठीले ले सत्रा सत्रा में भी वन और सत्रा ठीक है समझ रहे हो जैसे मालो कोई और नंबर देलो 53 53 में भी आईसा ना भया एक तो वह न एक फिफ्टी थ्री है यानि जैसे और बहुत सारी चीजें जो लोग कहते हैं वास्तविक जमाने में वो होते हैं ठीक है तो आक के आपना अलग ताइम यह डावाज नहीं है ने रहे माम तक्यों के मोट और है तक इनको नहीं को नहीं बूल Leonardo नहीं लाकर दिखाए हां पकड़कत का ठीखाए खालता है तो अब मुझे नहीं लगता कि आपको बताना पड़ेगा 1, 2, 3, 4, 6, 12 और एक नंबर चाहे और भी कोई भी ले लो, मानलो 18 मैंने ले लिया तो 1, 2, 3, 6, 9 और 18 देखें इनके धेर सारे फैक्टर हैं, बोलो है की नहीं, धेर सारे हैं न तो वो संख्यात इनके धेर सारे होते हैं, मतलब को बिला के दो से अधिक होते हैं ठीक हैं? धरमेंदर समझ में आ रहा है, राधा समझ में आ रहा है आसीस ए भी पासवान सभी को समझ में आ रहा है तो भाईया ये कलास मुझे लग रहा है काफी टाइम की हो गई लोग बोर होने लगे हैं मुझे पता है इनको हर समय ना नया नया चसका चाहिए थोड़ा अलग अलग टेस्ट वाला तो अब मैं कोई कमेडी तो करूँगा नही उनको पता है उनकी वास्ट्वी कोजा बता देता हूं मैं ध्यान से सुनिया का जाई अगर ने इसमें कोई दो रहाए नहीं है मतलब की यह गड़ बड़ चीज अच्छी चीज वास्तों में अच्छी चीज है लेकिन समझना चाहिए जैसा कि मैं सीखा हूं ऐसा नहीं कि मै तूम्हें अच्छा दिख राहा हूं बस के चीज़ने आप सबको पता है मतलब मैं गंदा को सिखाने के लिए बता रहा हूं घुखे प्यार महप्बद में क्या होता होता है कि नहीं बिल्कुल हो सकता है आज कल की निभी नभबा वाले प्यार में होता है कि नीम के पेड़ पर आम का फल लोग लगा देते हैं ठीक है और फिर जब वह फल नहीं मिलता है तो यह लगता है कि तूट गया आप तूट गया आप कुछ नहीं बचा है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है इसकी वज़ा में आपको बता देता हूं देखो सुन लो पहले तुम लोग इसी लिए आये थे मुझे पता है पहले सुन लो होता क्या है न देखो कुछ लोग कह रहें हाँ कुछ लोग कह रहें हाँ बिल्कुल सही बात है होता है लगता है तो मैं यह बोल रहा हूं अक्तर मेरे WhatsApp पर बहुत साय लोगों के question आते हैं आज कल कीवा बहुत depression में रहते हैं यह बहुत important चीज है यह अपना अनुभव अगले को share करना चाहिए बहुत important है कापी tension में ना पढ़ाई होती है ना आगे life चलती है बहुत depression में रहते हैं घर से मम् मतलब खतम हो गई है थोड़ा example बताऊंगा जिनको जाना वो जा सकते हैं जो बहुत ही पढ़ाकू टाइप के हैं इनसे नहीं मतलब वो जा सकते हैं class खतम हो गई है कुछ example करवाऊंगा थोड़ा सा ठीक है तो सुन लीजिए मैं बता कि तभी जाऊंगा आचाय कोई सुने कोई नहीं क्यों की अगर एक को ठौर से निकल गया इसमें से अरिक को बंदाबंदी से निकल गई-ना तो उसकि जिन्दगी पार हो जाएगी देखि dough money अर यह मालो एक रूम है यह में अब आपको बताया गया कि तुम्हें एक ऐसे कमरे में लेके चल रहे एक ऐसा कमरा है जहां पर आके बहुत तीक जीवन में आने όली अध्ल assim उपलब्ध है 말et सुनना बहुत प्यार से सुनना जो भी मुहबत करने वाले हैं ज़ो किये हैं तो एक मउसरी चल उपलब्ध है जो तुम्हें इस जिंदगी में चाहिए धन दौलत रुपया पैसा खाने पीने की चीज पहलने ओडने की सोना चांदी गाना पता नहीं क्या क्या जो भी तुम्हें चाहिए पूरी लाइफ में सब कुछ है और तुम्हें सिर्फ वहां पर रहना है आराम से और सिर्फ वहां पर तुम्हें रहना है और पनी जिंदगी जीना बाकी काम दंदा कुछ नहीं करना है बिल्कुल मज़े लेना एकदम बाकी वह सब भी है जो तुम चाहते हो अरे यही यह सब यह सब यह सब ठीक है यह सब भी है तो चलो होता क्या है आपकी आखबंद करके प्यार वाली महबबत वाली में न इसा ही होता है न तो कैसे गुजरते हैं मेरे दिल रात पूछो है तो सुनिए, होता क्या है? आप बैठे हो कलपना की दुनिया में खोय हो, सबसे पहले कहां से शुरू करेंगे, ना? अभी याद रहे कि आपके आखबंद है, लाइट नहीं कमरे में, कमरे में अंधेरा है, है ना? जब तक ये सब सोच रहे हो, जब तक ये सब आपके दिल में आरी तब तक अंधिरा है कमरे में लाइट नहीं है फिर उसके बाद आपकी आँख खोली जाती है अचानक लाइट आती है अब आप देखते हो कमरे के उधर फाइट में देखा जवन जवन जानवर वैट है कि तुम्हें जिन्दा खा सकते हैं इतना खतरनाक है ना ना तो वहां कोई धन दौलत रुपया पईसा खाने पायनने की चीज है कुछ भी नहीं है एकदम सम्तान घाट से भी बहतर मतलब बदतर है वो अब है या जो लाइट जल गई आपकी आँख खुल गई उसकी है सही बताओ सभी फटा फट चलो मैं आप संदे देता हूं जिनको लिखने में तसल्ली नहीं हो रही है चलो बताओ जिनकी आप लोग यह बता मुझे यहां पर गलती क्या है नंबर एक गलती यह है जो आँख क्या गलत था ए या भी इसमें गड़बड क्या था आर्यन कुलदीप ठीक है चलो बेरे गुड और कोई सबकी राय देखते हैं किसकी गलती थी क्या गलत था गलत तो वो था ना बिल्कुल सबसे का साही जवाब है गलत यह था कि जो आपने कलपना कर रखा था सोच रखा थ थीक है वो गड़बड था लाइट आ गई आंग खुल गई तुम्हें सच्चाई दिख गई वो बहुत अच्छा हुआ थीक है यह सच्चाई आप लोगों की प्यार महभबत में भी किसी-किसी को जल्दी दिख जाती है किसी-किसी को बहुत देर में दिखती है ठीक है और ह आख जो खुल गई वही गड़-बड़ हो गया यानि उसी उमीद में खुष थे हां ये बात तो है हुष तो थे उसमें कलपना में खुष थे imagine करके खुशते हैं ना समझ रहो कि नहीं कमजोर तब रुखते हैं कमजोर तब रुखते हैं जब वो ठक जाते हैं कमजोर तब रुखते हैं जब वो ठक जाते हैं और बिजेता तब रुखते हैं जब वो जीत जाते हैं बिल्कुल सही सुना आपने सबसे पहले देखेंगे यह structure जो है वो आज आपको referral number के बारे में पूरी गाथा सुनाएगा जहां पर आप multiple color देख रहे हैं और इन color के अंदर जो लिखे हुए later है अलग-अलग उनका अपना अलग-अलग मतलब है इसे पूरा अच्छे से समझने के लिए class को last तक देखते र यह पूरा पूरा रेफनल नंबर को denote करता है यानि पर मी वास्तविक संख्या ठीक है तो मतलब जो पूरी संख्या की मंडली आप मैथ में पढ़ते हो वो सब वास्तविक संख्या के ही लड़के बच्चे होते हैं बात पक्की है ठीक है वाई टेली कराम में नोटिफिकेश नहीं दिया हूं सायद अभी बता देता हूं समझ गए और बाकी उनसे जो छुटकी वाला है जो ब्लैक वाला गोला है वो क्या करता है ठीक है तो जो ब्लेक वाला गोला बाबु भाईया वो क्या है यह ब्लेक वाला गोला आपको परदर्सित करता है यहां पर देखो क्यों फार रेफनल नंबर यानि सबसे बड़ा जो परिवार है वो रेफनल नंबर का नहीं है रियल नंबर का है रियल नंबर रेफनल नंबर का पिता जी यह बाप है बाप देशी बाता में ठीक है क्योंकि इसी के अंदर यह आता है यानि रियल नंबर के अंदर सब आ जाते हैं क्योंकि रियल नंबर का परिवार बहुत बड़ा है रियल नंबर के अंदर आपका रेफन का है न फिर उच से बड़ा हो जाता होल नंबर का फिर उच से बड़ा होภाय अग्या को में बर पर मिय शंख्या फिर सबसे बड़ा रियल नंबर आईये इसके बढ़िए से बात करेंगे बहुर independent जुटे हुए लाइब उनको एक बार हम विश्वास दिलादने की हम लाइब हैं जैसा की पंकत सिंग कमेंट आ रहा रहा है बंद्र अधरय अब का भी कमेंट आ रहा है अंकीता यादो कमेंट आरा मित्फुन जी कमेंट आरा भार still बैभो बिट्टू सुमन कुमार करू कुमार निसुराना राकेश सिंग अबिसाल नीलम यूब के दिपांसु जोती बर्मा पूजा यादो हां सबका कमेंट आ रहा भाई जिनका नाम नहीं बोल पा रहे हैं ऐसा नहीं कि आपको नहीं देख रहे हैं आप बिलकुल अमारे दि टेली गराम पे जरूर जवाइन कर लें क्योंकि टेली गराम पे हम सारी सूचना देते हैं क्लास शुरू होने के बाद हमारे कोई एसिस्टेंट और साथी नहीं मैं खुद नोटिफिकेशन देता हूं टेली गराम पे अभी जैस्ट आपको सुनाई पढ़ा होगा मैंने रि टॉपिक है रेफनल नंबर रेफनल नंबर यह दो टॉपिक क्लियर होंगे जिनको जरूरत है वो क्लास में बने रहेंगे जिनको आता है वहां से निकल लेंगे चलो निकल नहीं लेंगे चाच्छा आता है तो रिवीजन करेंगे जाने कर नहीं परिभासा पढ़ेंगे पर पर्मिय संख्या और बहुत कुछ पढ़ेंगे कोशिस करेंगे सब कुछ कवर करने की अगर इसमें कुछ बचे गया क्योंकि टॉपिक बड़े-बड़े हैं तो उन्हें अगली कलास में देखा जाएगा ठीक है यहां पर आपको दिये गये हैं अभी ज्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा अभी मैं इनको विस्तार से समझाओंगा तो समझ में आएगा पी अपान क्यूं का मतलब क्या है बताओंगा इसका पीडिएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा लिखने की कोई जरूरत नहीं है अभी समझाओंगा अच्छे सब समझाओंगा पूरा ओपन कर गए अपर मिये संख्याएं क्या होती बाबू ऐसी संख्याएं एक मिनट यह बाहर निकल रहा है क्या यह भी थोड़ा बाहर निकल रहा था ना एक मिनट रुक जा रुक जा रुक जा अरे बताता का है नहीं भ इसका PDF भेज दूँगा टेलिगराम पर, don't worry चलो आगे पूरा साइज में ओके, ठीक है बाबू, चलो तो ऐसी संख्या जिन्हें P.A.P.N.Q की रूप में नहीं लिखा जा सकता वो आपर्मिय या E.R.F.N.L. कालाती है जैसे, हमाट जाते हैं, देख लो इसे ऐसे भी कह सकते हो, कि ऐसी संख्याएं जो पर्मिय संख्या नहीं होती है, वो सभी आपर्मिय संख्याएं होती है ठीक है? इनमें condition एक है, वो especially मैं अभी समझा देता हूँ यहाँ पे देख लो देखो, यहाँ पे लिखा है, P equal 0 हो सकता है, बट Q does not equal 0 Q 0 नहीं हो सकता है एक्जामपल हम इनको समझा दें, अगर आप कहो तो समझा दें, देखो इसी में समझा देता हूँ इसी में समझाओंगा, ज्यादा बहतर समझ में आएगा ओ, तड़ी के यह, देखो, देखो भाई, इनको साइड में कर दो, बाद में बड़ा कर दूँगा चलो देखो कहने का मतलब यह कि पर्मिय संख्या क्यूं है यह P upon Q का मतलब क्या है P upon Q का मतलब यह है कि जैसे नमबर 7 है, तो बाबु इसको हम 7 equal 1 लिख सकते है मतलब 7 upon 1 यानि किसी भी नमबर के नीचे आप 1 शिपा सकते हो उसको हर और अंस में बना सकते हो ठीक है जैसे 3 upon 9 है तो 3 upon 9 या 9 upon 3 इसे ऐसा लिखा जा सकता है न यहाँ से compare करके मुझे Q का मान बताएगा कोई Anyone कोई Q का मान बताएगा यहाँ से compare करके Anyone चलो ठीक है बिल्कुल सही पंकत सिंग बेरी गुड तीन आएगा जैसे यह है कहेंगे इसको कैसे पी अपान Q के रूप में लिखोगे तो बता देता हूँ काई को टेंथन लेते हो देखो इसको लिख सकते हो बबुआ देखो इसमें मास्क लगा उसे हटाना है अंडरूट 25 नाट रेफनल नमबर बट इसका वर्गमूल करने पर यह प्लस माइनस पांच आता है और सो भी कैन राइट एज दिस एज ऐसे और इसको ऐसे कर सकता हूँ इसका जो परिडाम आएगा वो क्या होगा रेफनल नमबर होगा ठिक है इसलिए अंडरूट 25 क्या है रेफनल नमबर है आदित्य समझ में आ रहा है सबको आ रहा है इस चानदनी राजपूद सबको आ रहा है चलो तो इनको मैं समझाओंग, अब इस्तार से समझाओंग, अच्छे से समझाओंग, टेंसर नहीं लेने का, चलो, ये PDF भेज़ दूँगा, सब हल करके टेंसर नहीं लेना, सब जो मिटा रहा हूं, कोई लिखनेक जरूत नहीं है, नौ का स्कॉयर, भाईया, नौ का स्कॉयर 81 होगा, और बाबू इसको 81 ऐसा लिख सकते हो, जो की पी अपान क्यू के बराबर है, बोलो सबको समझ में आ रहा है, एक बार यस, बोल दो सभी फटा फट, यस, काओ चच्चा, बहुत मुस्कराता था तु आज, उत्तर एक को नहीं बताया, कमेंट में सिर्फ सेटिंग है करम लगा, कहीं होई जाया बस, बस कल्यान है जिन्दगी का, वही तो सब कुछ है आज की दुनिया में, है न, लेकिन इच्छा नहीं पूरी होती कभी उसकी, चल तो यह समझ गए, यह भी क्या है, रेफनल नंबर है, 7.5, इसको आप लिख सकते हो, 75 upon 1010, बेसिक में पढ़े हो पहले तो यह पता होगा, नहीं पता है तो बता दूँगा, ठीक है, तो यह क्या है, पी upon क्यू का फार्म का रूप है, तो यह क्या हो जाएगा, रेफनल देखो, बोर्ड देख लो, बोल नहीं रहा को नो, आदेव ज़्यादा तो लाइक भी नहीं करे हैं, 380 बच्चे देख रहे हैं, लाइक नहीं कर रहे हैं, यह सब कहे को भई, सभी फटा फट लाइक करो जल्दी-जल्दी से, कम से कम 2000 लाइक होना चाहिए, 300 लोग, 400 लोग तो यह सभी को समझ में आ गया, आगे बढ़ सके हैं, भम लोग, ठीक है, यह एक्जांपल समझ गए, हाँ, ऐसे और भी बहुत सारे एक्जांपल हो सकते हैं, अब मुझे यह बताओ आप लोग इसमें से कौन रेफनल नमबर नहीं है, अगर इसको हम कुश्चन नमबर लिख दें चच्चा लोग, कुश्चन नमबर फेबन मान लो, मान लो क्या करना है, मैथ में माना जाता है तो मुझे यह बताओ, इसमें सेबन A, सेबन B या सेबन C, इसमें कौन ऐसा है जो रेफनल नमबर नहीं है, फटा फट बताओ आएगा लक्ष्मी जी आएगा समझ में, थोड़ा इंतजार अगर C सही है, तो आप सेबन C लिखके कमेंट करोगे, तभी मैं बोलूँगा, कि हाँ आप बताओ अगर D सही है, तो सेबन D लिखोगे, यह तरीका है कमेंट करने का दिपांसू आ रहा है, दान तो निकाल रहे हैं तुम, तो तन काल रहे हैं वाई से आई भूपेश चतुरुवेदी बेरिकूट बहुत अच्छा तरीका है, आसीस, पूजा, चांदनी, सुमन ठीक है, बाकी लोग तो केवल हमाया थोबड़ा देखे आया है, ठीक है, देख ला तो भाईया हो, बाबु हो, इसमें सेबन का भी सही है, जिनको नहीं आता है, जिनको आता है, दोनों लोग एक समान मान के बैठिये, तभी सीख पाएंगे, ज्यादा एटिट्यूट दिखाने का नहीं, इसमें देखिए अनलिमिटेड है, यहां डाट डाट है, इनकी कोई लिमिट नहीं, कहां से आएं, कहां को जाना है, तो इस तरह की दसमलों संख्याएं जो होती है, वो रेफनल नहीं होती है, इनका कुछ अता पता नहीं है, कहां जाएंगे, क्या करना, जैसे आज कल के कुछ बच्चों का है, उनको कौन सी नौकरी चाहिए कि छेतर में जाना है, क्या बनना है, कुछ नहीं पता है, इंटर के बाद क्या करना था, वो भी नहीं पता था, वो तो कर रहे हैं और रूम पे रह करके पढ़ाई को छोड़ के बाकि साब हो रहा है है ना यह सचाही है 80% से ज्यादा लोगों की फिर कहते नहीं मिलती है कुछ भी पूछो के नहीं बताएंगे आदत इतनी खराब हो गई है कि बाप का नाम पूछो के तब भी कहेंगे आप सन बता कुछ भी पूछो आप सन बता हो मतलब कुछ पता नहीं आप सन बता हो अगे बड़ें तो यह हो गया डण यह कि यह इनको इक्सप्लेन करते हैं खाली पेज में हां यह चीज यहां पर बहुत अच्छी समझने वाली है कि कुछ संख्याएं ऐसी होती जिनको मास्क घटाने के बाद पहचान होती है कि वो पर्मिय है कि नहीं है जैसे देखें आप रमाननीय मोदी जी का मैंने कुछ मास्क लगाया है रखा हुआ है देख पा रहे हैं इन्हें सायद मोदी जी का है और भी लोगों का है तो आपने द यह मोदी जी है ऐसे आगे लगता है मुखवटा जैसे ठीक है है तो वैसे रफेनल नंबर में जिन में रूट वगरार लगा रहता है वह मुखवटा वाना जाता है उसको हटाने के बाद भी डिसाइड कर सकते हो कि वो पर्मिय है कि नहीं है समझ रहे हो ना यानी उसको हल क करो पहले कल्कुलेशन करो तभी डिफाइड कर सकते हो क्यों रेफनल है कि नहीं है जैसे इनको साइड में कर दीजी आईए एक्जाम्पल देखिए जैसे जैसे अगर यह लिखा है 625 तो यह रेफनल है कि नहीं है अभी कुछ नहीं कहा जा सकता इसमें जब तक आप इस से वर्गमूल का चिन नहीं हटा देते यह क्या है मुखवटा एक परकार से जैसे मैं उसमें दिखाया ठीक है तो इनको हटाने के लिए यह हटेंगे यह नहीं हटेंगे अगर हट गया असानी से तो रेफनल है नहीं हटे तो इसमझ रहे हो तो इसका वर्गमूल हमें पता है कि पलस माइनस पाचीस आएगा चाच्छा तो यह हट गया प्यार से बिना किसी लफड़े के हट गया तो इसको मैं पाचीस बटा एक लिख सकता हूँ अगर तो यह क्या है फिर पर्मिय संख्या है है लेकिन एक और देख लो कर आगर अंडरूट 61 क्या यह भी हट सकता है से नहीं हट सकता है सो इसको मैं नहीं लिख सकता हूँ ऐसा अगर मैं लिख दिया तो यह ड़ज आट इक क्वल पी अपान क्यों क्यूं भईया ओ चाच्चा इसके अंडरूट लगा इस पर एंदरूट थोड़ी है तो यह परुमिय संख्या नहीं है कौन यह रेफनल है मिस्स काब्या समझ में आ रहा है बातचीत हो रहे हैं यहीं मौका है है ना बाकी पढ़ने लिखने किसका कल्याण हुआ आज कल धाय अच्छर प्रेम का पढ़े सो पंडित हो यह लेकिन प्रेम कहां करते हो तुम तो नोचना चाहते हैं दूसरे को है ना चल यह बाकी चीजें बीच बीच में होती रहेंगी बलेंटाइन डे आ रहा है कितने लोग की कुर्बानी होगी इस पे उसके बारें बात करेंगे अभी बात में चलो, डन, आगे बढ़ें, समझ गए, एड़ जा, तो यहां पर समझ में आया, यह उसी मास्क के बारे में यहां पर बात हुई है, ठिक है, क्या, अंडरूर्ट 25, यह क्या है, यह पर्मिय संख्या के नियम का पालन नहीं कर रहा है, लेकिन इसका वर्गमूल हटाने के बाद यह क्या कर रहा है, पालन कर रहा है, सो यह क्या हो गया, रेफनल नंबर हो गया, है न, दन, कोई दिक्कत नहीं इसमें, राजिया समझ में आ रहा है, इसको देखिए, यहां पर अंडरूट 64 जो है यह नाट रेफनल नंबर जैसे लिखा है आसी कंडिशन में यह रेफनल नंबर नहीं है जैसे तुम यहाँ पर बकलोली कर रहे हो कमेंट में तो तुम इस्टूडेंट नहीं हो तुम कुछ भी नहीं बन सकते हो ऐसे लेकिन अगर तुमने अच्छे फे ढंग से तयारी कर लिया और तुम्हें ससी में बाबू हो गए तो आपके पापा जी बड़े गर्ब के साथ कहेंगे कि हमाई लर्कवा फलानमा एजसी में बाबू है समझ रहे हो फीएफ अधिकारी है हमारे बटवना बेटी हमारी क्या है आईएफ है लेकिन तुम इसी में लटता ही करोगे कुछ दिन बाद मामी पापा मजबूर होके साधी बिया कई के टकेल देंगे कहीं तो वैसे क्या है अभी कुछ नहीं अभी तुम कुछ नहीं हो ले लगती है तो यह इतना आ जाएगा इभी क्या हो गया फिर क्या लगेगा आपके नाम के आगे कुछ और लगने लगेगा है कि समझ रहे हो ना कि एक ठी कमेंट कर रहा है समय च्छा मैं मर जाओंगा अब तुम अभी मर जा तुरंद मर जा मैं बोल रहा हूं जा गंद इला नहीं तब पता नहीं कहां सपाइदा हो गये लोग कोरोना में पाइदा हो गये गल्ती से क्या लग रहा है निम्न में कौन पर्मिय संख्या नहीं है इसमें जवाब दीजिए नहीं ने कोरोना में बहुत लोग गल्तीस पैदा हुए ऐसी बात नहीं है किसी को कोई काम दंदा था नहीं तो यहीं सब कर रहे थे अरे मैं नहीं चलो बताओ question number 10 में कौन सही है तब ही जब आप दो 10 में कौन सही है इसको छोटा कर वहिया देखो क्या आएगा इसमें जब आप दो फटाफट क्या आएगा इसमें एनीवन question number 10 बोला हूं तो 10a 10b 10c क्या आएगा चलो बताओ कुछ लोग मेरी बात को समझ रहें अंदर से काफी मुस्करा रहें सोच रहें हाँ सच्छी बात है करोना का टाइम याद आ गया क्या मस्त टाइम था पूरी दुनिया पूरी काइनात मिलाने में लगी थी हम लोगों को न कोई आ रहा था न जा पा रहा था जिसका जहां लग गया जुगाड़ वहीं रह गया कि वैसे भी एलेंटाइल मेलेंटाइन अपने देश कर नहीं है हमारे देश की संस्कृति ना ऐसी है कि एक बार किसी का रिलेशन बन गया ना तो मरने के बाद भी साथ नहीं छोड़ता हो साथ जनम तक भूत परेज चुड़ेल बनके पीछा करता है और यहां यह जिन देश कि अच्छा उसी एर में तुम पैदा हुए था उसी एर में तो पता नहीं कौन थे पापा तुमारे मुझे नहीं याद है ठीक है तो यह वहां की संस्कृति के अकॉर्डिंग है वैलेंटाइन देव ठीक है तो इसमें टेन में चलो सही जबाब प्याजाएं यह सी वाला सही जबाब है ती वाला तो यह यहां से भईया स्टार्ट है में पॉइंट आगे सभी चलो चलो तो यह तो मैं पहले एक बार डिस्क्राइब कर चुका हूं फिर से एक बार बता देता हूं सुन लो रिफनल नंबर रियल नंबर यानी हिंदी में बात करता हूं पहले फिर इंग्लिस बता दूंगा जैसे आयसे समझ लो इनको ध्यान से समझो घर परिवार से जुड़े हो ना आस्मान से तो नहीं गिरे हो आचा पापा के पापा को क्या बोलते हो आप लोग कि बताओ फटा फटा की पापा को या बोलते हो सुद्द में कड़क बाता लग को क्या बोलते हो क्या है कि नकीज्द हमारे समझ से हम लोग planner हो यूपी से हैं तो कुछ लोग बाबा बोलते हैं और गो कि आजा भी बोलते हैं सायद है ना जो भी और आप लोग से क्या बोलते हो जहां से चيए समझ सको तो भाएज यहां पर बाबे आजा अक बात नहीं है बाबा ठीक है जो भी बाबा दादा आप समंझलो अलग अलग जगह की अलग-अलग भासा है अलग-अलग राज्यों की अकॉर्डिंग जो भी होगी लग-बग बाबा ही बोलते हैं हाँ चलो ठीक है तो अगर इनको आप बाबा मान लेते हो तो यह आपके पापा हो गए और यह आपका बचवा होईगा मतलब आपके द्वारा लांच किया प्रोड का है के अरे मैं इनको बाबा बनाने को नहीं बोल रहा हूं वह समझने के लिए तो देखो यह क्या है और जो रील नंबर वह वह बाबा है अर्प एल नंबर पे ही यह पूरी फैमली बनी है ठीक है, real number के अंदर कौन आया, यह, क्या है यह, क्या है यह, क्यों मतलब देखो यहाँ पे, रिफनल नमबर, याणि सबसे पहले धर्ती पर पैदा हुआ कौन, real number, real number से पैदा हुआ आपका यह, यह रिफनल नंबर और जो फैदा कि नमबर से नैचूरल नंबर होगा यह मैं आपको समझने के लिए बता रहे हुँ लगाने लगो उसरी नहीं आई ठीक है रिए समेविय समझ गए ना कि उनको साथी नहीं हुए इतकर कि ऐसे कुछ एक्टिवेट है वो सकता है ऐसी बात नहीं है साधी तो एक समाजी कि मतलब चीज है चलो ठीक है फिल हाल करनी चाहिए हाँ तो हम बात क्या कर रहे थे उसको देखो पहले कि इसको मिला के थोड़ा चोटा करके दिखाता हूँ खिसका अगे तुम्हें रुको ये रुक जा है का बचो ठीक है आगे वाक्त करते हैं तुम आने क्या कहा यह कौन है यह आपके बाबा जी मैं लिजी आपके हमारे जो भी यह कौन है पापा जी है और यह कौन है लिए बाबा हो गए यहद आपके यह तरीके से तो यह सब याद रहेगा ठीक है अब इसमें सवाल बनता है अब इसमें सवाल बनता है चलो फटाफ़ट यह बताओ एक रेफनल नंबर है तो क्या वो रियल नंबर हो सकता है बताओ, या फिर ऐसा नहीं मैं जाएगा क्या सभी रेफनल नंबर रियल नंबर होगा, हाँ या नहीं, बोलो क्या सभी रेफनल नंबर रियल नंबर होगा, सवाल का जवाब दो क्या सभी रेफनल मतलब पर्मिय संख्या पर्मिय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती है हा या नहीं बोलो फटा फट यास या नो दी पांसू बचवा तुम ही कड़ बढ़ा रहे हो खाय वज़ती करवा रहे हो अगर या वेक मजबूर काय करता हमका देखो कुश्चन क्या है क्या सभी बहुत इंपोर्टन सवाल है याद रखना जिंदगी में अगर आपने उस गराप को समझ लिया पीछे दादा बाबा आजा मौसिया वाला तो जान जाओगे ठीक है क्या सभी पर्मिय संख्या वास्तविक संख्या होती है तो देखो पर्मिय संख्या कहा है यह इदर है पर्मिय संख्या यह क्यों आला है तो भयाओ पर्मिय संख्या तो खुद घिरा है वास्तविक संख्या के अंदर में तो आप कह सकते हो कि सभी पर्मिय संख्या वास्तविक संख्या होती है वास्तों में वास्तविक संख्या इनके बाप जी हैं वास्तविक संख्या के तो दो पार्ट थे ना एक रेफनल एक रेफनल तो जब वास्तविक से ही निकले हैं तो कैसे कहेंगे नहीं हो सकते हैं लेकिन इसका उल्टा इसका उल्टा क्या क्या सभी वास्तविक संख्या पर् नंबर मैं इसको कोड डालूँगा बाब इसको 24 तो आप लिखोगे इस वराइड आगर येस बोल Staat हो अगर नो बोल रहे तो 21 अ क्योंत फिर से सुनो क्या सभी सभी वास्तवी कसं झांध्या इसवी वास्तवी नंबर वो पर्मिय यानि रेफनल हो सकती है अगर हां तो 20Y अगर नहीं तो 20Y लिखके कमेंट करो तो मैं समझ पाऊंगा चलो फटा फट प्रियंका सैनी बेरी गुड राधा सिंग भूपेश चतुर बेदी कुल्दीब मुहम्मद अर्मान आलम बेरी गुड अरे गदाहा यह मैं यहन बोला हूं यहन वाई बोला हूं तो कोनो यहम लिख रहा है तो 20P लिख रहा है मारेग नहीं यह क्या कहें थार का मैं पूल गया है अई कुष्टर क्या था मां धुकर बूल गया है अई साना यह मैंने पूछा था क्या सभी वास्तविक संख्या पर्मिय संख्या होगी नहीं होगी ये तो अत्याचार हो जाएगा कि आपके पापा की संपत्ती पर अपने भाईया को जीरो कर दिया आप कुछ नहीं दिये को गलत नहीं हुआ कहा जाए अगर मालेजी राम और स्याम दो भाई हैं उनके पिता जी के पास दस एकड़ जमीन है तो क्या ये कह सकते हैं कि सारी संपत्ती जो उनके पिता जी की है वो राम की है लेकिन कंडीशन है कि दोनों पुत्रों का बात बेवहार अच्छा है आचरन सही है पिता जी के प्रति ये कंडीशन है ठीक है तो क्या ऐसा possible है नहीं ना अगर दो हैं दोनों के बाद बेवहार आचरण पिता जी के प्रती अच्छा है सेवा भाववणिया है तो दोनों का होगा ना एक एक तो नहीं होगा ना तो वैसा जो real number है वास्त भी कसंख्या है वो क्या है उसके दो भाग है एक revenue एक revenue तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत है कि पूरा का पूरा जो real number है वो रेफनल हो सकता है यानि पर्मिया हो सकता ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि उसमें रेफनल भी सामिल है ठीक है तभी समझ गए ना कि नहीं समझे परसांत जी बिल्कुल समझ में आ रहा है ठीक है very good सभी को समझ में आया तो इसमें बहुत सारे सवाल ऐसे बनते हैं मुझे एक बात और बताओ क्या सभी नेचुरल नंबर रियल नंबर है क्या सभी नेचुरल नंबर रियल नंबर है फटपट बताओ नेचुरल नंबर मींस प्रकृतिक संख्या क्या सभी प्राकृतिक संख्या बास्तविक संख्या है कि बोलो एक ग्राफ देख लो इधर फाइड में बताओ कि हाया नहीं बोलो फटाफट देखो कुछ तो पढ़ नहीं राज बात चीत कर रहा है न इसको पांच-पांच मिनट के लिए सब को होल्ड करो फटाफट कि मतलब हमारे मुझ का चाहत है गाली देदी गरिया दी गंदा वाला हां तो लोग क्लिप काट कियों का परचार कर देखो देखो गाली दीए देखो देखो चलो ठीक है अब हाथ डंडा तो पढ़ नहीं सकता लाइब क्लास में यही तो दिख्कात है चाहे तो अपना कैमरा और लेप्टाप फोड़ दें यहीं हो सकता है आफ लाइन होते तो पता चलता आफ लाइन में हमारा ना बात कुछ अलाग होता है चलो मैंने कहा कि सभी नैच्छुरल नंबर यानि प्राकर्तिक संख्या रियल नंबर होगा बिल्कुल होगा ये भी गलत नहीं है कि सभी जो नैच्छुरल नंबर है वो वास्तभी पूर्द फंख्या भी होती है सभी प्रकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी होती है और सभी प्रकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी होती है और सभी प्रकृतिक संख्याएं वास्तविक संख्याएं भी होती है क्योंकि ये सबके घिरी हुई है अंदर में है इनके उपर सबका कपजा है यह छोटा आफ है अंदर में लेकिन यह बिल्कुल कोई नहीं कह सकता है किसी का अधिकार नहीं है कि सभी रियल नंबर सभी वास्तिविक संख्या परमिय संख्या है यह सभी वास्तिविक संख्या पूडांक है यह सभी वास्तिविक संख्या प्रकृतिक संख्या है यह सभी व अंदर है वो उसके अंदर कही जा सकती है कि हाँ यह इसकी सारी संख्यां इसमें है यह मतलब है ठीक है जैसे जिनको नहीं समझ में आ रहा है वो ऐसा थोड़ा समझ ले एक जंपल बताऊंगा बस से चलो देखो यहां पर थोड़ा एक जंपल समझो मतलब अब अब देखो यहां पर समझो अब मुझे यह बता और समझो यह क्या है यह सभी पूर्ड फंख्याएं बाबू क्या है पूर्ड फंख्याएं है यानि होल नंबर है यह सभी रेफनल नंबर है और सॉरी रेफनल तो हैं ही मैं रेफनल की बात नहीं कर रहा हूं यह सभी नेचुरल नंबर है यानि प्रकृतिक संख्याएं है तो एक बात बताओ क् लोहाया नहीं है कि अ कि रमन मीना कि सबसे बड़ा रियल नंबर बैया इन्फाइनाइट अनंत जहां तक मुझे पता है ठीक है क्योंकि उसकी कोई लिमिट नहीं है कि प्रसाद सिंग का बेज़ो बैया अंग उठी बेज़ो कि अंग देखो मैंने यह पूछा था कि क्या सभी नेचुरल नंबर जो है वो पुर्र फंख्या है बिल्कुल है क्यों क्योंकि पुर्र फंख्या वाली मंडली में यह सब पहले फजा के सामिल है देखो भाई प्रकृतिक संख्या में वन से सुरू है पुर्र फंख्या में जीरो से सुरू है तो सभी प्रकृतिक संख्या है जो है वो पूर्र फंख्या है लेकिन इसका उल्टा अगर मैं पूछूं क्या सभी पूर्र फंख्या है प्रकृतिक संख्या है बोलो बोलो क्या सभी पूर्ण फंक्या जो है वो प्रकृतिक है यास या नू नहीं है क्यों सभी पूर्ण फंक्या प्रकृतिक कहां है प्रकृतिक तो वन से सुरू हो रही चच्चा वन से सुरू हो रही है इसमें जीरो भी है यह एडवांस में है यह प्रकृतिक में नहीं आती है जीरो नेचुरल नंबर में नहीं आती है, इसकी खोज आरभट बाबा ने किया था जल्दी हाली में, अरे मतलब तुम्हारे बचपन में न, मतलब यह नेचुरल नंबर नहीं एक कुल मिला के इसकी खोज परताल की गई थी, बहुत समय तक यह जीरो थी नहीं दुनिया में, तब अधिकतर संस्कृत और रोमन संख्या में आगे की गिनती गिनी जाती थी, जैसे एका, मुझे तो हादा ने भी संस्कृत में गिनती, दस को दसम बोलते हैं बस इतना जानता हूं, नो को नमम, ठीक है, आपने देखा होगा संस्कृत में गिनती, और इसी आधार पर गि क्योंकि तब जीरो था ही नहीं, तो सभी समझ गए ना, नमबर एक, नमबर एक आज हम ये पढ़ेंगे इसमें, परमिय संख्या का निमनतम रूप या सरलतम रूप, जिसे आप लोग देशी भासा में कहते हो, मुझे काटना नहीं आता है, ठीक है, जैसे अगर कहीं ऐसे न कैसे 7 बटा 5 ऐसे कैसे प्राप्त करोगे, ये सही नहीं है, ऐसे कैसे करोगे, उसका क्या 30 तरीका होता है, क्या नियम होता है, ये सब बताएंगे बाबू, ठीक है, मुझे सबका कमेंट दिख रहा है बोलूँगा नहीं किसी का नाम पहले पहले पढ़ाई ठीक है पहले पढ़ाई पर्मिये संख्या का जरलतम या निवनतम रूप निवनतम दिख रहना उधर रूप शरलतम या निवनतम या निमनतम ये आज आपका पहला एक टॉपिक होगा इसको हम लोग पढ़ेंगे पूरा अच्छे से ढंक से ठीक है कमेंट सबका दिख रहा है थोड़ा तफली रखो सबका कमेंट दिख रहा बाबू ठीक है चलो दू दूसरा क्या पढ़ेंगे आज दूसरा पढ़ेंगे योगात्मक परतिलोम गुडात्मक परतिलोम मैंने सारे टॉपिक नोट करा आज जिससे की कोई डिलेट ना हो फटा-फट सारे टॉपिक क्लियर हो जाए एडिटीव एंड मॉल्टिप्लिकेटिव आइडेंटी पढ़ यह एक टॉपिक है बहुत ज्यादा पदला चल गया ना दूसरा क्या पढ़ेंगे योज तत्समक वा गुड़न तत्समक इंगलिस बताओं गरु को गुड़न तत्समक कुछ ज्यादा जूम है बोर्ड मुझे लग रहा है न यह चलो काम चलाते हैं पहले गुड़न तत्समक इंटें बोलते हैं इंगलिस में एडिटिव एंड मल्टिप्लिकेटिव आइडेंटी स्पेलिंग का होती है आइडेंटिटी होता है आइसे ठीक है तो यह सब कलियर होगा आज की कलास में बस सबर रखो अगला पढ़ेंगे गुड़न तत्समक के बाद में परतिलोम या उसे बेउतकरम भी बोल सकते हैं लिखो पर्मे संख्या का गुड़न या बेउतकरम परतिलोम योगात्मक परतिलोम योगात्मक वा गुड़ा आत्मक परतिलोम ठीक है सबी का कमेंट आ रहा है सब का दिख रहा है रॉकी कमेंट आ रहा है बंदना आपका भी कमेंट आ रहा है ठीक है भाई Gamer FF अरचना यादो जी आपका भी कमेंट आ रहा है ठीक है पंकत सिंग आपका भी कमेंट आ रहा है मेनाक्षी सुकला जी सबका कमेंट आ रहा है मैं सबको देख रहा हूँ चलो आगला लिखो additive and multipilitative inverse रुख जाओ disturb कर रहा है कोई एक मिनट इसको मार के आता हूँ पटक के रुख जाओ काई दिमाग का पंचड़ बना के रखा भाई निकल ले आँ से कौन कर रहा है कौन दो तिन ठोर ठीक है तो यह चार टॉपिक है बाबू इसमें से कितने लोग को यह चारो टॉपिक आते हैं अगर बाचीत किया तो शिर्फ पढ़ाई यहां कोई बाचीत नहीं बाचीत वालों को वह मिश्टर रोहित बहुत कड़ाई में रखी है इनको जो बाचीत करें उन्हें फटा पट बलाक करिये बगाई यहां से ओनली पढ़ाई नॉट सेटिंग कोई सेटिंग नहीं यहां पर राधा सिंग कुल्दी भारती यादो सबका कमेंट देख रहा हूं तुम्हारा जो चुप डुप हो रहा है सब मैं देख रहा हूं तो ऐसा कुछ ना करो यहां पर नहीं बेजिती कर देंगे स्क्रीन साट ल चोटा सा देखो एकदम चोटा पर नमबर यार एक मिनट मुझे लग रहा है ना लाइन जो है ना बहुत यह चोटे में आ रहा है जगा बहुत कम दिख रहा है कि इसे आप सरल करके बरदाओ सरलतम रूप कैसे आएगा ऑनीवन कोई कर पाएगा देखो पूशा रूप यह होता है कि इसको मतलब इतना सरल किया जाया हल किया जाया जैसे काता झाट ना कि फिर वो और आगे ना कर सके और मैथ की भासा में कहते हैं किصसा कैसा रूप पाएगा जिसका मतलब फिर जो फैक्टर हो वन के अलावा कोई और ना हो कि यह काफी ज्यादा जूम था इसलिए मेरा ना दिमाग का यह पंचड़ बना रखा था कि गादाहा नहीं तो कि इतना बड़ा बोर्ड का है को लगाया रहे बाबा कि चालो कोई बताएगा एनिवन क्रिष्णा मिष्टर आ रहा समझ में लक्षमी पाठाक चांदनी राजपूत आ रहा सबको आ रहा चलो ठीक है देखो देखो मैं बताता हूँ देखो यहां पे जैसे अगर मैंने एक नंबर रे लिया एकदम छोटा फ़ नंबर मालो कि मैंने लिखा 128 बटे 112 देखो 128 बटा 112 इसको सरल करके क्या लिखा जा सकता है देखो पहला तरीका जो आप करते आये हो पहले वो देखो जो हम बचपन से करते आये हैं पहला तरीका यह है कि इनको पहले दो से काटेंगे तो दो चंग बारा दो चोग आठ दुई पंचे दस दुई चंग बारा ना यह एक तरीका हो गया लेकिन अभी और आगे यह कटेगा तो दो से काटो तो 32 बोलो साही है ना भाई अभी फिर यह दो से कटेगा अभी भी सबर नहीं है इसको अभी फिर कटेगा यह देखो मैं यही तो आपको सिखा रहा हूं कि इतनी बड़ी मुसीबत इतना बड़ा लफड़ा नहीं करने पड़े किसी को बताओ यह कितना इस्टेप में हुआ कोई गिन के बताए यह पहला इस्टेप तुम्हालो था ही दूसरा तीफरा चौथा और पांचवे में आंसर आया इतना बड़ा नहीं करना है मैं आपको यही पढ़ाऊंगा लाइ बहुत कम थी ना आप देखो दिखा कुछ अ कि बोलना चाहिए ना आप लोगों को ब्राइटनेस कम है लक्षमी पाठाक समझ में आ रहा है कुल्दीप आ रहा समझ में बातचीत वालों को तुरंध होल्ड करो फटा फट कोई बातचीत नहीं अलाउ नहीं कोई बातचीत न देखी है परमिय संख्या का सरलतम या निवनतम रूप वो होता है जब वो अपने एकदम अंति मवस्था में हो फिर उसके आगे कुछ नहीं हो सके तो मतलब भिन के रूप में ही हो लेकिन उसके आगे फिर कुछ नहीं हो सके जैसे देखिए एक्जाम्पल सही समझोगे मुझ से नहीं समझ में आ गई है जैसे इसी को ले लो 128 बटा 112 न इसमें बहुत कुछ हो सकता है 4-5 स्टेप में मैंने जो हो सकता था किया और फाइनल में आ गया 8 बटा 7 अब बताओ 8 बटा 7 भिन के रूप में बना भी रहे क्या इसमें और कुछ सरल हो सकता है क्या और छोटा हो सकता है यानि जितना इसको तोड़ा जा सके उतना तोड़ दो फिर और ना तूटने लायक बचे समझ रहो जिसलिए जिन्दगी में जो बहुत ज़्यादा दुख जहल जाते न फिर उनने कोई फरक नहीं पड़ता है और ऐसे आसिक भी इसमें होते हैं जिनका दिल बहुत बार तूट जाता है न फिर उनका दिल रही ने जाता पत्थर हो जाता है वैसे ही सेम यूभी तो मैद की महां सम बात करें तो इसका सरलतम रूप वह रूप होता है P P P N Q के रूप में जब इसमें P P OR Q के पद का जो मान है यानि अंसर हर उन दोनों का जो common factor हो वो सिर्फ one हो सिर्फ one हो बाकिया और कुछ ना हो तब उसको सरलतम रूप बोलते हैं सबी समझ रहे हो कर नहीं बोलो यस अब इसका जो है अगर आप देखो तो 8 upon 7 को और ज़्यादा सरल नहीं किया जा सकता है लेकिन लेकिन एक चीज और जो उपर आपने किया था उसमें क्या था इसको मैंने एक बार फरल किया था इसको देखो तो ये आया था इधर वाला ये आया था लेकिन इसको फिर फरल किया ये आया फिर इसको किया ये आया फिर ये आया कितने step में आया कई step में आया ना तो ये क्या था भाईया हो ये इसका सरलतम रूप नहीं था final में जा करके आया था सभी समझ गेत एक बार yes बोल दो जिनको नहीं आया मैं बता रहा हूँ देखो फिर से बता रहा हूँ टेंसा नहीं लेने का चलो don't worry चल भाईया एक और ले लो एक और ले लो जैसे अगर मैं एक नंबर दूँ आज मैं चुनिंदा नंबर ही दूँगा जिन में कुछ मज़ा आ सके एक सो बाननवे बटा एक सो असी चल भाईया कि इनका सरलतम रूप बता मुझे कोई कि एनीवन कोई बताएगा कि बोलो नहीं पटक के मारें जानलो दिमाग खराब किया इसी मना इद्दम परिसान कर देते हैं कुछ ऐसी आ जाते हैं गदाहा कि चलो देखो सिंपल में बाबू देखो इनको अगर आप ऐसे करोगे जो अभी घसाटा हुआ तरीका किया था तो पांच स्टेप में करोगे तब जाके कहीं आंसर मिलेगा कुल वजाई कर लोगे तब लेकिन बिना यहीं सब लफ़ड़ा करने से आंसर मिल जाए उसका तर अरलतम रूप या नियूनतम रूप वो होता है जब राप्त भिनका अनस और हर का कॉमन फैक्टर सिर्फ उन बचे बाकी कोई न बचे इनके कामन फैक्टर अभी बहुत सारे हो सकते हैं सबसे पेहले तो टूई ही है सोला भी सका कामन फैक्टर है इसका आठ भी common factor है कि नहीं है आठ नहीं है सवर्य आठ नहीं है common factor दुनों में अठ नहीं है लेकिन फिर भी एक से दीखा है अभी ठीक है अरचना बता रही है और 40 बटा 45 और कोई अंकित अच्छा तुम तो जुगाड करने आये हो कर लो राज्जा कर लो कर लो देखो सिंपल में इसका मैं जादू बता देता हूं तुम्हें जो मेन है इनका क्या करेंगे अंसवा हर का करते हैं और एक सिएफ आपका इतना तेज होना चाहिए कल्कुलेशन कि आप मन में कर लो खटाक दे पटाक दे अंसर आ जाए ठीक है तो इस तरीके से अगर तुम करोगे मेरे भाईया बाबू तो इनका सिएफ कितना आएगा बारा आएगा करके देख लो एक सिएफ अब जिनको एच सिएफ नहीं आता है उनको कच्छा एक से दस्ताक वाली मेहत पढ़ने चाहिए क्योंकि यहां पर उसका कोई रोल नहीं है मैं नहीं बताऊंगा कि 16 आएगा कितना आएगा बारा आएगा ना बाबू तो देखो बारा आएगा बारा से काटो इनको फटा फट दूबारा कटने लाइक नहीं बचेंगे यह इतना बुरा कटेंगे 12 से काटो बारा एक कम बारा बचेगा 7 हो जाएगा 72 बारा छंग 72 इनको बारा से काटो कही बारा एक कम बार बचेगा 6 1 25 बराबर 16 बटा 15 यह हो गया आपका सरलतम रूप इसके आगे कुछ नहीं हो गा इसका ठीक है बहुत अच्छे भाई सबको कमेंट आ रहा सबको बहुत मस्त दिख रहा है कोई दिखकत नहीं बाबू चलो आगे बड़े हम लोग एकदम मस्त है कोई दिखकत नहीं बाबू चलो भाई तो इस तरीके का एक और मुझे करके बताओ एक्जामपल तुम्हें बहुत सारा लिया था तुम्हें कर लो एक आठी 210 और 170 करो चल भाई या चल राज्जा चल ना चल ना इसका करल के बताओ सरलतम रूप चल भाई एनिवन देख रहा हूं कमेंट लक्षमी पाठक पढ़ाई पर ध्यान दीजिए वरना यहां से अलविदा कर दिया जाता है आप सोचते हो कमेंट डिलीट कर देते हैं न लेकिन पहले हम पढ़ लेते हैं इफ लिए कोई परकार का जुगार नहीं चलने वाला पढ़ाई सिर्फ पढ़ाई बाकी कुछ नहीं चलो अगला नंबर लक्षमी का इनको होल्ड करिएगा दुबारा यह बहुत ज़्यादा बकाहिती कर रही धवल तिर पाठी गुट इबनिंग पूजा यादो जी बेरी गुट चलो ठीक है देखो इनका सरलतम रूप सबसे पहले तो यह तरीका है का आप जीरो से जीरो काट दो तो 21 और 17 बचेगा इनमें वैसे बहुत बड़ा बहर है आपस में कोई जुगाड नहीं हो सकता है तो भाईया इसमें कुछ नहीं हो सकता यह आंसर हो गया 21 बटा 17 बहुत आफान था इसमें कुछ नहीं करना था कोई HCF करने के जरूद नहीं थी चलो very good सभी कर लोगे मरे भाई एक हजार पचास और 2030 का करके दिखाओ एक हजार पचास और 2030 का करके दिखाओ दो हजार तीफ करूँ चलो इसका कितना आएगा एनीवन कोई बताएगा जल्दी फटा फट पढ़ाई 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 चलो सुर्यांस very good मिस जानवी very good राजिया कुलदीप सिंग अर्चना स्वरी अराधना तिवारी परमिय संख्या को इंगलिस में रेफनल नंबर बोलते हैं भाईया रेफनल नंबर बोलते हैं बाबू रेफनल नंबर ये इसको बोलते हैं रेफनल नंबर अरे आज तक मैं इंगलिस हिंदी दोनों तो बढ़ा रहा हूं का एक वा जायो चलो ठीक है very good तो इसका कोई आंसर दिया बिट्टू ने जबाब दिया बिट्टू बहुत अच्छे बिट्टू very good बिट्टू पहले एक 0 निपटा दो देखो 203 किसी से कटेगा क्या मुझे नहीं लगता कि कटेगा रे बाबाई ये काटके देखो नहीं कटने वाला ये साथ से कटेगा क्या 150 230 ए गदा है पैदा भई काँ इकवने 150 बता रहा है 150 कहीं है नहीं अच्छा इबात कर रहा था वही है चल ठीक है भाई बेरी गुड तो इसका मुझे लग रहा यही होगा चलो अंतिम अंतिम पर्यास कर लेते हैं जो करते हैं देखो अंतिम पर्यास में इनका HCF करेंगे 203 को बागू 105 से भाग करोगे एक बार जाएगा 13 में से 5 गया 8 सबको दिख रहा है इसमें से एक उधार गया था यह 13 13 में से 5 गया 8 यह बचा 9 यहनि 98 सही है हाँ ठीक है आप देखो समझो हम HCF निकाल रहे हैं वन टाइम जाएगा दिख रहा है साथ आएगा साथ से 98 में भाग करो यार कुछ HCF आएगा मिलता वह नहीं आएगा साथ से क्यों करेंगे अच्छा गटानेप साथ आया था ठीक है साथ एकम साथ घटाओ कि कितना आएगा दो ऊपर आठ उतालो साच्छो कटा इसा रहे यार कटेगा मेरे भाई साथ से कटेगा यार यह तो ऐसा कईसे फिर साथ से कटेगा यह आंसर देखो यही होता HCF निकालना मैं तो जान रहा था नहीं कटेगा यह दोखा दे रहा देख लो मैंने कहा ना कुछ ऐसे भी इंसान गदार होते हैं बेवफा जूटे मकार होते हैं जो देखने में बड़े सुन्दर सीधे बोले बाले लगते हैं वो ऐसे यह नंबर है देखने में लग रहा है बस इसके आगे कुछ नहीं होने वाला इसका एकदम फाइनल है यह लेकिन ऐ यह कटेगा यह कटेगा इसका हम साथ आ रहा है कि कि अध्यक ऀएक देगा कि गाς अनुट्च इकम साथ इसमें तीन आयेगा बन जाएगा साथ पचे पाइटीस यह साथ दूनह चूदा और बचेगए 6 हो जागा तिरे अफार्ट फाट नमाई तिरेस और यह आएगा तो यह हुई ना बात यह है परमिय संख्या का सरलतम रूप आप कह सकते हो कि रेफनल नंबर रेफनल नंबर का जो एकदम लास्ट इस्टेप होता है यानि सरलतम रूप इफ नंबर का वो यह है ठीक है सभी को समझ में आया कोई डाउट किसी को नहीं न भाईया चलो आगे नेक्स्ट आगला ए बकरी बकरी हटाओ यार डेली कलास पढ़ने के लिए बाबू टेली गराम पे जरूर ज़ौइन कर लो क्योंकि हम वाटसप पे अब लिंक औगरा भेजना बंद कर रहे हैं सिर्फ टेली गराम पे इंफॉर्मेशन मिलेगी जिनको बिल्कुल फिरी पढ़ना है वो हमें टेली गराम पे जरूर ज़ौइन कर लें अभी कलास आगे चलेगी यह बहुत इंपॉर्टन बात है इफ लिए बताय रहा हूं हर जगा हमारा एके नाम है पीवी आरे स्टडी कहीं भी यह रजिस्टर टेड़ मार्क है पीवी आरे स्टडी इंस्ट्यूट का आगला बताओ इसका सरलतन रूप बताओ चल भाईया कुलदीब चौहान पढ़ लो लाश्ट बार बता रहा हूं बाबू निवेदन कर रहा हूं रिक्वेस्ट कर रहा हूं पढ़ लो गीता सिंग सभी के आर्डर से कलाफ नहीं चल सकती है क्योंकि मैं भी इंसान हूं मेरे अंदर भी एक आत्मा रहती है और वो भी कुछ कहती है मतलब मेरे आत्मा कहती है और कुछ नहीं ज्यादा मत समझना कौन है कहती है चलो देखो इसका सरलतम रूप सबसे पहला तरीका तो जीरो से जीरो हटाओ अब इन में कुछ पॉसिबल नहीं है मोटा मोटा दिखरा उपर फेह कुछ पॉसिबल नहीं है तो इसका सरलतम रूप यही होगा ठीक है बाबू बिट्टू बिल्कूल बेरे गुड राधा सिंग, लक्षमी सिंग, अर्चना यादो, गीता सिंग, भूपेश चतुरवेदी, धवल तिरपार्थी, कुल दीब जी, बिट्टू जी, आसी जी बेरे गुड अगला नेक्स्ट इसका सरलतम रूप बताओ ए बाईया अब बस करो अब कुछ आलाग न थोड़ा टेस्ट बदले, नहींत कहोंगे, अई का जेल गये इतना, चलो इसको बताओ सरलतम रूप बताओ फटाफट सबसे पहला जवाब कोई दिया इसमें, हिमांचल, अहिरवार, बेरी गुड हिमांचल, निर्मल, विबेक आप देखो कितना मज़ा आ रहे ही सब पढ़ रहे हैं न, फालतु की बात चीत करते हो न, बहुत अंदर फे न, इदन धुआ निकलता है समझ लो, क्यूं? क्योंकि मैं तो बहां चिला रहा हूं नंगे ठंडी में, तुम आके सेटिंग कर रहे हो, जुगाल कर रहे हो, अब भाईया, मेरे बाबू, आपका ये टॉपिक हो गया, कंपलीट, ये टॉपिक कंपलीट हो गया, जो मैं आपसे प्रॉमिस किया था, है न, मैं ऐसे कभी प्रॉमिस करता नहीं हूं, करता हूं, तो उसे पूरा जरूर करता हूं, मिलने की तुम कोशिस करना, वादा कभी न कर करना वादा तो तूट जाता है देखो क्या बन रहा है आप अब यह पढ़ेंगे अगला नेस्ट टॉपिक आगला नेस्ट टॉपिक है एडिटिव एंड मल्टिप्लिकेटिव आइडेंटिटी ये कौन सा जानवर का नाम है देखो भाईया चलो इसके बारे में बात करते है ये तस्बीर एक है तस्बीर तेरी मेरे दिल में देखो यहाँ पे कहा है पहले ये तस्बीर में देखो कुछ क्लियर है कि नहीं फिर हम बात करते हैं जल्दी एक बार बताओ यास इसमें क्लियर है ठीक है दनिश सिद्धे की बीबेग चौधरी बेरे गुड चलो बाबु आओ तस्बीर में सब कुछ क्लियर है पढ़ने वालों के लिए बाकी तुमको जूम करके नहीं देखना है उसमें कुछ और नहीं दिखेगा चलो पर्मिय संख्या जीरो के लिए योज तत्समक क्या लिखा है अरे थाम थाम के पढ़ो पर्मिय संख्या जीरो पर्मिय संख्याओं के लिए योज तत्समक है देखो इसको ऐसे पढ़ना है पर्मिय संख्या जो जीरो है वो पर्मिय संख्याओं के लिए योज तत्समक है योज तत्समक का मतलब additive identity additive identity ये क्या है कौन सी मुसीबत का नाम है समझो बता रहा हूं देखो किसी भी संख्या का योज तत्समक या एडिटिव आइडेंटिटी जो होता बाबुना वो संख्या होती है कि उसको उसमें जोड़ने से कोई फरक ना पड़े जैसे कुछ लोग होते हिकना चलबिल धेरा और पतानी कौन-कौन सब पेड़ होता है हम लोग छोटे थे उसको थंडी में काटा जाता था तो यहां पर क्या बात आ रही है कि कुछ लोग होते हैं उनको कुछ भी कहो कितना भी कहो जैसे कुछ बच्चे भी होते हैं कितना भी मारों नहीं पढ़ते हैं कहते हैं हिकनाहीगा नहीं हम लोग की मासा में तो बतला कुछ भी करो उसके ऊपर कोई फरक नहीं पढ़ता है तो वैसे एक ऐसी संख्या जिसको जोडने से पर्मिय संख्याओं पर कोई फरक नहीं पड़ता है कोई फरक नहीं पड़ता उसके मान में कोई बदलाव नहीं होता है वो उस संख्या का additive identity या फिर तत्समक क्या कहते हैं योज तत्समक कहलाता है क्या कहलाता है योज तत्समक क्या कहलाता है योज तत्समक कहलाता है सभी समझ गए तेक बार यस बोलो यस हर्ट हैकर ठीक है आगे बढ़ें सभी समझ गए ना तो आगे बढ़ें चल भया तो योज तत्समक सभी समझे लेकिन अभी नहीं कहां भी समझे अब ही तो एक्जाम्पल लिखो था अब ना उसके बाद क्या है पहले इसका एक्जाम्पल देखो चल रहा है यह नहीं आ रही है चल रहा है योज तत्समक या फिर इसे बोलते हैं Additive Identity Additive Identity ठीक है जैसे मैंने परमिय संख्या लिया 17 अगर 17 में हम 0 को जोडएं तो क्या इसके मान में कोई फरक पड़ेगा बोलो 2 बटा 7 में 0 जोडएं तो क्या कोई इफेक्ट पड़ेगा जैसे मैंने पहले बताया है कि यह ऐसे हीकना होते हैं जिन में कुछ भी जोड़ो उसवर्य नहीं मतलब एक सिसंख्या जिसको किसी भी परभिय संख्या में जोड़ो तो उससी फारिक नहीं पड़ता है वो संख्या वैसी कि वैसे रह जाती है कि जैसे तुम तुम लोग हिकाना हो गए हो कितनों रोजगरियाओं कि पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो लेकिन तुम नहीं पढ़ोगे कोई फरक नहीं पढ़ता मेरी बात का आज तुम्हारे घर वाले भी बोलते हैं न कोई फरक नहीं पढ़ता तो तुम लोग क्या हो तुम लोग नहीं व वो लोग जिनकी बातों का तुम्हारे उपर कोई फरक नहीं पड़ता है वो तुम्हारे लिए एडिटिव आइडिन्टिटी है ठीक है याद रखना आज से बता देना अभी बताते हैं पिंकी या कितने कलास में रुको गदहा कहीं का खचर पता नहीं कहां से आ गई पढ़ नहीं रहा है कहता है घटू करा है पिंकी किस कलास में हो इनको पढ़ा है कोई मतलब नहींने के जिन दगी जो है न वो gord कहाऊ हूँ जाने दो, चलो, तो सभी समझ गए, एक ऐसी संख्या, जिसको पर्मिय संख्याओं में जोडने पर उस पर कोई फरक नहीं पड़ता, उसके मान में कोई इफरक नहीं पड़ता, वो इसका additive identity यानि योज तत्समक कहलाता है, तो पर्मिय संख्याओं के लिए जो योज तत्समक ह होता है, बाबू, वो 0 होता है, 0 होता है, जैसे कोई भी पर्मिय संख्याओं ले लो, उसमें अगर 0 जोड़ोगे, तो इसके मान पे कोई फरक नहीं पड़ेगा, ये भी पर्मिय संख्याओं माइनस में है फिर भी, इसमें सुनना एड़ करोगे, फिर भी ये माइनस 28 ही रह गुड़न तत्समक, हाँ, गुड़न तत्समक, तो इसमें चाहें लिख लो, एक मिनिट यहां दिखा देता हूं काई लिखोगे, देखो यहां लिखा है न, पर्मिय संख्याओं सुनने पर्मिय संख्याओं के लिए योज तत्समक होता है, इसको लिख लो ये उसका फाइन आप दो कि अ कर मेंगे संख्या वन जो है वो पर्मिया संख्याहों के लिए गुडण तद्शमक कोता जिससे मल्टिप्लिकेटीव आइडेंटिटी कहा जाता है मैं लिखो लिको भाईया गुड़न तत्समक मल्टिपलिकेटिव ये क्या है कौन से जानवर का नाम है एक ऐसी संख्या जिसे किसी भी पर्मिय संख्याओं में मल्टिपल करें तो यानि गुड़ा करें तो उसके उपर कोई फरक ना पड़े गुड़ा करने पर याद रहे जोडने पर नहीं है मल्टिपलिकेटिव आ गया तो वो संख्या पर्मिय संख्याओं की multiplicative identity कहलाती है यानि की गुडन तत्समक कहलाती है ये पर्मिय संख्या रेशनल नंबर इसमें one का multiple करें तब भी ये 13 ही रहेगा 2 upon 15 है इसमें one का multiple करें फिर भी ये वही रहेगा समझ में आ रहा भाईया बाबू ये 18 बटा 81 है इसमें one का multiple करो फिर भी ये वही रहेगा तो हम कह सकते हैं कि पर्मिय संख्याओं के लिए जो संख्या one है क्या है जो one है ये इसका multiplicative identity है क्या है one एक ठी कमेंट कर रहा है उसका नाम है तुमसे इसक हो गया ये इसक ना बहुत खराब बिमारी है इसको लगने के बाद तुम्हारा software और hardware दोनों हाइक हो जाता है कुछ नहीं काम करता फिर तुम जिन्दा तो रहते हो ना कहते हैं वो गाना है नहीं कौन सा जिन्दा हूं लेकिन कहां जिन्दगी है मेरी जिन्दगी तु कहां खो गई है बस वही हाल होती है समझ रहो ना इसक जब तक ना हो तभी तक ठीक है चलो बागी जिनको हो गया है वो हमसे थोड़ा राय सला ले सकते हैं लाश्ट में मिलेंगे बताव ये गाना कितने लोग सुने हैं हाँ बोल दो एक बार सभी सुने हो तो गुडन तत्समक समझ गये अब अगला हेडिंग डालो भाईया ए भाईया हेडिंग डालो नहीं योगातमक परतिलोम और गुडातमक परतिलोम में आजाओ अब अब इन्वर्स पढ़ेंगे किसको किसको हो गया सच सच बदाना जूट मत बोलना नहीं नहीं मेरा फेबरेट गाना रहा है ऐसी बात नहीं है एक बार हर कोई पढ़ता है उसमें पढ़ना भी चाहिए जिन्दगी भी तो एक बार मिली है चलो बीबू अच्छा सब लोग को हो गया है कुछ लोग तो छुपा रहें नहीं मुझे हुआ है लेकिन हम बताएंगे नहीं चलो जाने दो मत बताओ जब गडबड हो जागे तब रोना तम मिलेंगे एडिटिव एंड मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स लिखो दिख रहा है एडिटिव एंड मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स लाइट में ई है ठीक है इसे बोलते हैं पर्मिय संख्या का गुड़न या बेउतकरम परतिलोम और योगातमक परतिलोम ठीक है मैं 60 में लिख देता हूँ 60 में लिख रहा हूँ उपर वाली लाइन का मतलब योगातमक वा गुड़ातमक परतिलोम ठीक है फटापट छापलो राधा सिंग समझ में आ रहा है हिमान्चल अहिरवार दिनेस रोशन राजा अब को आ रहा है हो का फलाने तुन लोग समझा था कि इसे इन सकले देखा आया अब देखो इसका मतलब क्या है सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें अब है एक कैम काय लिख दिया सब पहले हम बात कर लेते हैं गुड़ातमक परतिलोम की ठीक है मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स की बात कर लेते हैं पहले पहले हम गुड़ातमक परतिलोम की बात कर लेते हैं इनको साइड कर दो ए चल तुम इदर जा पता नहीं बाद में निकलेग ना निकले रुख जाओ चलो चलो दिख रहा है Multiplicative Universe यानि गुड़ातमक परतिलोम की बात कर लेते हैं पहले तो किसी संख्या का गुड़ातमक परतिलोम वो संख्या होती है जिससे उसमें गुड़ा करने पर सारा मान एक हो जाए बस सिंपल था जैसे मैं अगर तुमसे पूँछ हूँ कि मेरे भाईया बाबू ये बताओ तुम काओ कि पांच बटा तीन में हम किस से गुड़ा करें की वन आ जाए बताओ किस से गुड़ा करने की वन आ जाए मुटका वाला देखो बहुत सिंपल है इसमें किस से गुड़ा करने की वन हो जाए सबसे पहला जवाब दिये हैं पंकज यादो बेरी गूड पंकज अच्छा माइनस दो में क्या जोड़ दें कि जीरो हो जाए ये मेरे इंटर्वी में पूछा गया सवाल है जिन्दगी में जब मैं बहुत बेरोजगारी से तंग होके परिफान था तेकी स्कूल में पढ़ाने गया वहाँ पर एक मैडम जी थी और मैडम जी कैसी थी ना पूछो ना मु कहते हैं ना जब भूख लगी हो अंदर से तो कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं होती है है ना एक बात बताओ कोई इंसान को भूख लगी है ऐसा नहीं कोई उसको मोटिवेट करेगा तभी खाना खाएगा उसके तो खुद चुल पढ़ी है कि मिल जाए तो खालू है ना तो वैसे उससे मैं पढ़ी थी तो मैं सब क्लियर करके फिर वहां पढ़ाना शुरू कर दिया एक हजार रुपया महीना छे गंटा पढ़ाता था लगबग एक हजार पंद्रहुस ऐसे कुछ था लेकिन आज उसका उल्टा हो गया एकदम है ना चले आगे बढ़ें सबसे प हुआ है दो थीक है ठीक है भाई बहुत अच्छे-आसीज-बरेगूड गलत है थोड़ा सा चिन गलत कर दिये हो ठीक है ठीक है भाया बेरे गुड बेरे गुड टाइम काफी ज्यादा हो गया जार देखो इन में इसका आप पलट के इसको गुड़ा कर देते हैं जैसे मैं ऐसे खड़ा हूँ तो मेरा पैर नीचे खोपड़ी उपर है ना कि अच्छा यह मतलब तो चला फिर कि चला फिर तोका देख ले अब देखो इसका मतलब काया देख ले बोला अब जैसे मैं एक और पूछा कि पांच बटा फत्रा इसका क्या होगा कि अच्छा मैं केवल नो लिख दिया इसका क्या होगा कि अच्छ लोगों को टाइम भी दो भाई रोहित सब को डारेक्ट दबाए रहोगे ते लोग बच्चे हैं थोड़ा थोड़ा नरम दिल अपनाओ इनके उपर काय जुलम कर रहे हो थोड़ा तो बदलिया लेने दो कभी कभी चलो तो इसका क्या करेंगे इसका भी इसका पोजिट पलट देंगे मतलब बस फाइनल में वन आ जाएगा ये भी और इसका क्या होगा इसका तो कोनों नहीं बता पा रहा है धवल तिरपाथी बेरी गुड अर्चना जादो माइनफ नहीं होगा ये तो तुम लोग ए भाई क्या पढ़ रहे हम लोग हाँ मल्टिप्लिकेटिव पढ़ रहे हैं काय को हमें टेंसन में कनफ्यूज कर रहे हो मल्टिप्लिकेटिव में चिन नहीं बदलता लिके रख लो वो योगातमक में बदलता है एडिटिव में एडिटिव में सिर्फ चिन बदलता है बाकि कुछ नहीं होता है ठीक है तो confusion में आ जाते हैं DL8 वगरा के syllabus में यह है कि बहिए चिन बदलेगा कि पलटेगा तो गुड़ातमक वाले में पलड़ता है चिन जो भी रहता है पलस माइनस वैसे रहता है लेकिन लेकिन गुड़ात्मक वाले में नहीं बदलता योगात्मक वाले में बदलता भी उभी दिखाऊंगा ठीक है तो ये भाईया 9 बटा 1 है सीधा फीधा इसका अंसर आएगा 1 बटा 9 यानि 9 का जो गुड़ात्मक परतिलोम होगा 1 बटा 9 होगा क्यों अईसा काहे को होगा क्योंकि 9 को जब एक बटा 9 से गुड़ा करेंगे हम तो ये निपट के फाइनल में 1 अपान 1 फाइनल में 1 आ जाएगा ये चल जा यार काहे सरमा रहा है ठीक है सभी को समझ में आ गया चलो अब इनको कर दो छोटा इनका टाइम गया कहते हैं न वक्त बड़ा बलवान है इनको साइड में रख दो अब इनकी बारी आई चच्चा और चच्ची की इनको ले आओ यहाँ एडिटीव इनवर्फ एडिटीव इनवर्फ योगात्मक परतिलोम इसमें कहा है देखो भाय समझो सबही एक आईसी संख्या जिसको किसी पर्मिय संख्या में जोड़ने पर उसका मान सुनना हो जाए मतलब बर्बाद हो जाए वो एकदम से जिसे देखो बहुत साए लरकवा खोज रहा है लरकी दोनों मिलके बर्बाद हो जाए कहोगे ऐसे कैसे ऐसे बर्बाद होते तो पूरा दर तक दूनिया बर्बाद हो जगई होतीए बरबाद कहा होते हैं हम लोग तो और बढ़ जाते हैं दो से तीन तीन से चार हो जाते हैं नहीं दो तरह से देखा जाता है एक तरीके से देखते हो जैसे मैं बोला तो बरबाद है होते हो दूफरे तरीके से देखते हो तो ठीक है अच्छा है एंगल एंगल की बात होती किसी चीज को देखने का नजरिया की बात होती, किसी की नजरिया में वो गलत है, किसी की नजरिया में वो सही है, समझ रहे हो कि नहीं, जो गरीब लोग हैं, वो लोग फटा फुटा कपड़ा पाहिन के गूम रहे हैं, तो उनके नजरिया में गलत है, ये गरीब है, इनके कपड़ और नहीं इसलिए फटा पहिने हैं लेकिन जो अमीर हैं वो कुल फाड़े हैं जगए जगा फैसन में उनके लिए वह अच्छा है कि समझ रहे हो दोनों का नजरिया अलाग अलाग है कि चलें आगे बढ़ें एडिटीव इनमर्स इसका क्या है वह एक ऐसी संख्या जिसको उसमें जोडने पर जीरो हो जाए जैसे मैंने कहा कि पांच तो पांच का योगात्मक परतिलोम क्या होगा पांच में एक ऐसी संख्या जिसमें कुछ ऐसा जोडने कि सुनना हो जाए सब बताओ क्या होगा टाइम काफी ओबर हो गया बाबू लेकिन सारा काम किलियर हो चुका है कोई बात नहीं सब खतम हो चुका है तो पांच में अगर हम माइनस पांच जोडेंगे तो जीरो हो जाएगा हम कह सकते हैं कि पांच का योगात्मक परतिलोम जो होगा लिख लो पांच का जो एडिटिव इनवर्स होगा बाबू माइनस पांच होगा ठीक है इसी तरह से माइनस 3 बटा 7 इसका जो additive inverse होगा वो plus 3 बटा 7 होगा क्योंकि इनको आपस में जोड़ो कि 0 हो जाएगा ठीक है संक्या 21 21 का additive inverse बताओ फट से है भाई आमका अंग्रेजी नहीं आवत हम देशी भोजपुरी थोड़ बहुत बोल पाई थे लेकिन हम आवधी बहुत अच्छा बोल ली थे तो सम्झू भाई नी हम अंग्रेजी नहीं जानी अब तो तो काई होना समझ माय होए कुछ कातिया sorry पर टॉक इन इंगलिस हम इंगलिस टॉक कर देंगे यह लोग भाग जाएंगे जैसे भूत भागते हैं चला भईये तो आज के कलास होईगे खतम और फिर बस टेली गराम पर आप हमें जरूर जवाइन कर लिजिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं और फिर ही पढ़ना चाहते हैं ठीक हैं इस समय एक बैच आ रही है जिनका नाम है क्वाल्टी वैच उसके वीडियो लगतार आपको यूटूब पर मिलेंगे उसके सारे पार्ट आपको यूटूब पर मिलेंगे तो आप हमें टेली गराम पर जरूर जवाइन करें जिससे हम आपको सारी कलास का लिंक भेज पाएं ठीक है आप किसी को होल्ड नहीं करना रो देजिए रोहिच द्विशकरमा जी रोहिच जी अगली क्लास का लिंक भेज दीजिए यह लोक को पढ़ लें आके फटा फट अगली क्लास का लिंक भेज दीजिए डियलेट का दस बज़े से है या फिर आप PBR स्टडी आप डाउनलोड करके इन्रोल कर लिजिए तुरां फटा फट PBR स्टडी आप आपको गूगल प्ले इस्टोर पर मिल जाएगा तो आज ही इंस्टाल करें देर ना करें और हाँ ये कोर्स बिलकुल पूरा फ्री इन्रोल करने का मौका है आप हमें गूगल प्ले इस्टोर पर पांच रेटिंग दें और एक अच्छा सा कमेंट लिखें अपना रिव्यू और उसका स्क्रीन साट ले करके हमें वाट्सअप पर भेजें ठीक है इसका रेटिंग करके हमें वाट्सअप पर भेजें आपको बिलकुल फ्री कोर्स में इन्रोल किया जा सकता है अप्टू वन मंथ से लेके वन इयर तक के लिए ठीक है वन मंथ से वन इयर प्री पाएं ठीक है तो यह नंबर नोट कर लिजिए इस पर वाट्सअप करना है गूगल प्ले स्टोर पे जाके आप की रेटिंग करना है डाउनलोड करना है वन मंथ से लेके 12 मंथ तक मतलब वन इयर तक आप फ्री कोर्स इंडोल कर सकते हैं यानि आपको अगर बात करें तो पूरा 11.99 रूपए का लाब मिल सकता है वन इयर के लिए अमाउंट होता है ठीक है भाईया तो जिनको भी यह बात समझ में आ रही फटापट कर लो तो चल रहे हैं फिर आज के लिए इतना ही बहुत बहुत थांक्यू किसी का कोई सवाल रहा गया कोई डाउट रहा गया तो हम में comment करके बताएंगे इस्क्रीन पर नीचे नंबर चल रहे है उन पर संपर करें आपकी जो भी हो सकती है help की जाएगी बाकी जाताजनकारी के ल